नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अफिनो सिंग और आप सभी का बहुत-बहुत सौगत है कोल्यान पे तो आज मैं बहुत ही भयंकर क्लास लेके आए मतलब महामराथन किसका लिब्र आफिस का लिब्र आफिस में तीन पार्ट है आप सब को पता होगा राइटर भी है कैल की भी या साम जिसमें लिब्र आफिस हो जैसे बीसी में भी होता है कुपल सी प्लस में भी होता है तो लोग भी पढ़ सकते हैं यह मत्तु कहिना कि नहीं लिखा बहुत करें इसमें क्या है वीट सुमें यह को बीट इसका भी 20 है और इसका भी है यही हाल maximum question आपके लिब्र ओफिस से ही सब्मंदिर आने वाले हैं आपके एक्जाम में पक्का यह बाद जान लेना तो यह सोच लो कितना खास आज की class होगी आपकी महामराथन राइटर में 100 question कैल के में भी 100 question और इंप्रस का भी 100 question लेके मैं आया हूँ हालां कि जो इसका PDF होगा देखो सबका PDF भी है लेकिन PDF किसको मिलेगा जो पेड़ वैस लिया है उन्हीं को मिलीगा तो PDF में इस राइटर के सबका मिलेगे मतलब PDF में आपको 500 question मिलने वाला है और बाकी मैं आज जो कराऊंगा मैं 300 question आपका कराने वाला हूं तो जिसको पेड़ लेना है ना तो गोल्यान application download कर लेना चाहे आप लेबल कर रहे हो तो पूरा लेबल में तो चार वेपर है तो चारो के लिए आपको मिल जाएगा गोल्यान application पर जिसका लिंक description में है और सर्च करोगे ना प्ले store में गोल यान ऐसे लिखना वहां से आपको एप मिल जाएगा यहां से आप सबसे सस्ता सबसे अच्छा कोर्स आपको मिलेगा गोल्यान application पर यह बात याद रखना है जिसको पढ़ना दिल्चस्पी है डिटेल से लिवर ओफिस भी मालव डिटेल से आपको पढ़ना है तो आप कोर्स ले सकते एकदम सस्ते प्राइज में सब कुछ मिलने वाला है वहां पर ठीक है तो भाई सुरू करने देखो यहां पर अगर मैं इस बोर्ड पर नहीं पढ़ाने वाला मैं आपको पहले बता देखो पढ़ाऊंगा कंप्यूटर की स्क्रीन पर क्यूं क्यूंकि आपको एक्स्पेंड करना है ना राइटर में इसा थोड़ी समझ में आएगा चीज तो एक्स्प्ले सब्सक्राइब कर लेना और सब लोग गोल्यान अप्लिकेशन डाउनलोड कर लेना वहां से भी जो आपको देखना है देख लेना पीडियाप तो वहीं पर मिलेगा सबका ठीक है तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं क्लास को पहला क्वेश्चन आपके सामने है एक प्रकार क वर्ड प्रोसेंस सफ्ट्वेर है बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है तो यह लिब्र आफिस राइटर है तो माइक्रो सॉफ्ट अगर यहां पर लिखा होता तो यह भी हो जाता लेकिन यह माइक्रो सॉफ्ट ना लिखनी क्यों पहला नमबर जो है वो नहीं हो पाएगा लिब इसमें क्या होता है जैसे अब आप नीचे जाओगे एकसार देखो यह एक्जित लिब्र आ उफिस लिखा हुआ है तो क्या लिख्या हुआ याप है च्थर क्यूं से होगा पूरा लिब्र आपस आपको एक्जिट हो जाएगा लिब्र आपिस एकजीट का मतलब जैसे की माल क्लोज कर सकते हैं कि यहां से लिखा हुआ है कितने तरीके होते हैं आप विंडो में जाओगे तो भी देखो एक क्लोज विंडो लिखा है कंट्रोल डबलू इस से क्या फर इस पर कंट्रोल क्यू और कंट्रोल डबलू में क्या डिफरेंस होता है कंट्रोल डबलू जो होता है वो सिर्फ एक बिंडो को बंद करेंगा, मतलब राइटर आपने माल लो, राइटर को ही दो-तीन बार खोला है, टैल को भी खोला है, सिर्फ आपका, देखो यहाँ पर दिखा है, सिर्फ आपका राइटर बंद होगा, यहाँ पर टीक है, अगर Ctrl W दबाते हो, तो, बाकि आप यहाँ से भी बंद कर सकते हो, है न, कई तरीकें होते हैं बंद करने के, आप समझ रहे हो, Ctrl Q जो होता है, वो पूरा LibreOffice बंद कर देगा, मतलब इसका उत्तर Ctrl Q हो जाएगा, राइटर डाकुमेंट का एक्टेंशन, तो होता है, ODT, क्या होता है, जैसे माल लो, आप सेफ कर आगया, क्या लिख के आगया, ODT लिख के अपने आप आगया, और अंटाइटल वन भी लिख के आगया, यहाँ पर, इसको भी सेव नहीं करते हैं, वैसे बढ़ाने के लिए कर रहा हूं आपको, अब आगे बढ़ते हैं, नेस्ट कोईशन पर, मैक्समाम जोम कितना हो सकता ह मैक्समाम जोम देखो, इसमें क्या होता है ना, थोड़ा सा दिखाए देगा नीचे, यहाँ पर एक मिनट में थोड़ा सा इसको, आपको छोटा कर देता हूं, ताकि अच्छे दिखाए देखो, यहाँ पर अभी 120 परसंट दिखाए दे रहा है, अभी इसको जब मैं वढ़ करना, मैक्सिमम, 600, मिनिममम, 20 परसंट, अब हमारा यहाँ पे इसको मैं कर देता हूं, 600 परसंट, अगर मैक्सिमम, मिनिममम पूछे तो 20 परसंट, तो कैल कवाला जब क्वेश्चन कराऊंगा, तो कैल कवाला उसमें आपको मिल जाएगा, टेंसर मतना, वैसे मैंने खोल रखा है, और यह इंप्रेस कोल रखा है, आगे मैं जब कराऊंगा, सब कुछ बता दूगा, ठीक है, चलिए, यह है, इंसर्चन पॉइंटर को निव निवे से अन किस नाम से जाम रहा है, उसको करसर बोलते हैं, याद रखना, क्या बोलते हैं, करसर, यह कोशन सिंपल है, जैसे क्या होता है, जैसे आप यह देखो, इंसर्चन पॉइंट आपको देखो, यह जो नहीं बिलिंक कर रहा है, वो क्या है, करसर बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, साइड वार बोलते हैं, जैसे यह आप यह दिखाई दे रहा है, यह साइड वार है, इस पर खोलो, कई स ताइल यह इदर गैल्जी में जाए इमेज में निकाल सकते हो इधर होता है आपका नेविगेटर और इधर बहुत सारे मतलब पेज के बारे में आप कर सकते हो इसको क्या बोलते हैं साइड वार वोलते हैं या रखना इसकी शौटकट की भी पूशता है तो सौटकट की काहां इसका क्या जाएगा साइड बार किमपल सा है अब देखो इसमें क्या बोल रहा है कि राइटर में टूल में अंतर कर वर्ड और विकलब चुनते हो तो परहा है कौन सा नहीं होता है इसमें से कौन सा प्रदर्शित नहीं होता है क्या रहा है कि फॉल्विंग फीजर इस नॉट डिस्पेड इंद वर्ड काउंट डायलोग बॉक्स इनमें से कौन सा नहीं होता यह देखना आपको लिखा है पेज इन इंटायर डाकुमेंट वादला पेज को काउंट करेगा एक इस पेस के साथ किया फिर बिदाउड इस तो करेक्टर दो बाल लिखा है एक इस पेस करणा देख देखो यहां पर टूल में जब जाते हुआ जब यहां सबस्सक्राइब करते हैं नहीं कि एक लिख्यार है इसमें नहीं जीरो है तरह मोई ते नब दिया और मतलब आपको उत्तर क्या है दिए हैं पेज नहीं उसमें दिखाए दिया उत्र क्या होजये अब हो अम कि लिए है पेस नहीं बताता हो आप डाकुमेंट को फोलने के पूसरे फाइल का किस कमाड का यूज करेंगे देखो लिगा डाकुमेंट को खोलना है अपत तो ओपन अलग चीज होता है नू अलग चीज होता है देको यहाँ से जैसे अभी दिखाऊ फाइल मेनु में जिब देखोगे एक नू है टेक्सट डाकुमेंट पर क्लिक कर दोतो लेकिन उपन क्या होता है कुछ बनी बनाई पहले से कोई भी आप ले सकते open में इमेज रेना चाहते है त और टेक्ट्स लेना चाहते है कोई आप लेना चाहते हो यहां पर ला सकते हो तो इसलिए आपको उत्तर क्या करना है है ना कहीं अब ढरती Колि इसमें झु Campbell हो उत्तर पता होना चाहिए से जी इन अन्य नाम से यह नियूमनि से अश् arrow और से अफ टॉर से अज़ वे इन ऐस से ब करती है तो भी से यह अगो को पढ़ना हैं अब आप को जो पेड़ बैच लिया होगा उसको पूरा में पढ़ाया हूँ एक एक विकल्प जैसे यह फाइल मेनू, एडिट मेनू, व्यू मेनू, इंसर्ट फॉर्मेट सब एक एक मेनू बताया हूँ ठीक है उसको पढ़ना है पढ़ लेना देखो रिमोट सर्वर पर अगर आपको सब्सक्राइब करना चाहते हो तो बताओ आप गूगल ड्राइब या कहीं मैने सर्विस ऐसा है यह सब चीज इस तरह से होता है help button help f1 के लिए help होता है धियां रखना f1 सब में होता है मैं जब कैल इंप्रेस सब के लिए होता है और कैल के में भी पढ़ाओं गजब मैं तो इमस्टों उसमें अलग से बताओंगो मैं तो देखो f1 एक खुला है help देखो f1 लिखा हुआ है इसलिए सब में होता है help का option यहां पर देखो यह f1 तो help जो होता है न वो सब में एक ए तो बश्यादा दोस्तों पेज टप देखो यह होता क्या है जैसे कि अभी अभी दिखाओ आपको यहां पर जब जाओगे format मेनू में इसी में जब हो जाता है फिकर पेज का मारजीन है ने रिख और देखो लिखा ना ने देखो मारजीन है पेपर फॉर्मट किस तरह साफ करना चाहते हो इसको एक्शुल में पेज-सटप ही आप आप पाया किसमें जाता है पेज में पाया जाता है रखन है आपको मार्जन किसको कहते हैं किनारों न छी Пडाया ने बना हुआ इसके कितना दूर और यह करता है मार्जिन से ठीक है निम्र कि तो मैं से किस्विकल कंटोर शिप्ट वी तो कंटोर शिप्ट वी जो होता है ना वो पेस्ट इस्पेसल के लिए होता है किसके लिए पेस्ट इस्पेसल के लिए होता है यहां पर आप देखोगे ना यहां पर एडिट में होता यह सब देखो एड टेक्स्ट तो और लगा देना बीच में कंट्रोल और शिप्ट वी और सिर्फ पूछे पेस्ट का तो अंडोल वी ही पेश्ट का होता है ठीक है कि लिए कि तो अब आगे देखते हैं के डाकुमेंट को प्रिंट करने के लिए कि पढ़ने से पहले करा कौन से स्कीन दिखाएं इसको करते हैं print preview print preview का मतलब होता है कैसे हमारा पेज दिख रहा है इसके लिए हम print preview करते हैं print हो या फिर print preview यह सब file menu में पाया जाता है नीचे देखो गए print preview का shortcut की पूछे तो control shift O होता है ठीक है और print का सिर्फ पूछे तो control P होता है clear है कि यह सब note करते चलना जो इसमें question नहीं है f12 का करता है भाई देखो f12 का दिखाता हूँ आपको यहां पर देखोगे निधर लिया हो यह देखो इस पर ले जा रहा है तो इस पर ले जा रहा है यहां तो इसके अलावा दोस्तों format में मैंनता है तेक्स्टा मैंजा ओगे लिस्ट में जा ओगे था की सब लिखा करता और ऑन बलस यहाँ पर और अलुटल इसकर वी क्वाटत एमाल्च नोपरiber exotic नाइस फॉल बहुत है इस उटार वहां पर प्रके क्या कुछ knows है यूटूब पर लेना इसको वहां पर इसकी लिए सकते हो नहीं तो नोट कर लेना आपको पता ही होगा बाकि जो पैड को पैच लिया है उसको तो पूरे डिटेल समय पढ़ा चुक हूं है तो इसका क्या हो जाएगा सिर्फ एक टल को क्या होता है और लिस्ट बी नंबर हो किसी डीटिंग कर दोगे न उसमें मतलब किसी डाकॉमेंट को क्या करते हैं तो इसको बदल सकते हैं तो इसको बदलते हैं कुछ वी करते हैं writer में word count किस बिकलब में पावी just मैंने बताया tools में पाया just ने फटा फट चलता हूँ जाद ये लगांगा किसी भाक कि किटांगत कट copy किया गया content क्या हो जाता है तो clipboard में saved होता है जाद रखना आप लोग होता कि कह कोई भी चीज हम कट या कॉपी करते हैं दोस्तों तो क्लिप बोट में चला जाता है और क्लिप बोट में तब तक रहता है जब तक कुल केतना आइटम रहते हैं अगर बदलना है आपको तो इस टाइब दिए फॉर्मेट में चले जाओ एक टेक्स्ट में भी जाते हैं और बहुत सारा और देखो इसमें दो-तीन बात आपको समझना है एक तो यह है फॉंट साइज यह क्या है कि फॉंट नेम है और यह क्या है एक पाहर आगर आप इस इधोर बैए common humidity को दोनों और से alignment कर देता है तो justify alignment कितने प्रकार के होते हैं देखो कि के अभी अगर format में जाओगे टेक्ट alignment कि यहां पे देखो दिखा है left alignment central alignment right alignment justify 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 यहां पे दोनों तरब से शियू बढ़ी alignment कर देता है राइट दाहीन कर起oit करता है जो है बीच में करेता है लेफ्ट लेफ्ट ही करता है है और टीन आलाइन में होते हैं टॉप सेई आप लिखत कोई चीज तब लकिते सब और कैसे क् gr स्फिते कि यहां पे लिखा कि थोड़ा बडा कर दो एप तो है यह a b c d लिखा आपने अब अंडो रेडो सब कहां वत मने बताया ये इडिट में पाया जाता है इसमें लिखा अंडो टाइपिंग a d c d इसफे जीत क्लिक कर दोगे न तो अब क्या फाइप हो गया अचा रेडो फिर से आ जाएगे दिखुई अंडो रिडू का मतलब समझ गया शॉट्कट की बीपूचता है इसका शॉट्कट की होता है कंट्रोल जेट और रेडो का होता है कंट्रोल वाई एक होता है रिपीट टैपिंग फिर इस पर क्लिक कर दो क्या हो दो बारों टाइफ हो जाएगा इसको कहते हैं अंडो और रेडो और रिपीट तीनों को शॉट कट की भी आपने देखा आगे हो सकता मिले ना मिले तो आपको पता होना चाहिए पीडियाफ में सारे क्वेश्चनर रहेंगे तो आप पढ़ लेना निम निम से कौन सा भीकल टेक्स्ट को सचलीत रूप से बद next touch. चाहिए सब्लेज अपे छुदूर क सब्सक्राइब केया है यह सब्सक्राइब का ठोकों से कुर्ण जूड़ से ऌब आहंट क्यों क्या होता है है जिसको अगर सीखना है तो ले लेना इसको सिर्फ पास होना तो मार दो कोश्चन से चल जाएगा जिसको सीखना है तो जरूर पढ़ लेना लेके तो यह दिखो लाल हो गया अब इस मतलब यह बता देगा गल्लात है आपका एसा चलो इसका आटो करेक्ट हो गया किसी पैरागर इसन न करके मैं कर लेता हूं इसमें पैरागराफ पोचाना इसको बोलना पैरागराफ इंडेंटेशन ठीक है कि कहते हैं अब देखो इसमें यह भी मिल जाएगा अभी फॉर्मेट में जब जाओगे ना पैरागराफ पर जब क्लिक करोगो तो यहां पर रहता है देखो यह डिखा ना इंडेंट इस पेसिंग यह चीज इंडेंट करना तो इसको इंडेंट ही कहते हैं अभी इसको बढ़ाद होगे जैसे अभी मैंने देखो एक सेंटीमेटर कर दिया था कि नहीं कुछ कि यह थोड़ा सिधार आया कि नहीं अभी स्रेट करके करता हूं फिर से फॉर्मेट में गया है और यहां पर और इसको बढ़ा दिया मालो कि अभी किया तो देखो यह टेक्स्ट यहां से इतनी दूर आ गया ना पहले यहां पर था अब कंट्रोल जड़ दबारां देखो यह गया देख रहां अभी किनारे आ गया यह चीज होता है पैरा गाराफ इंडेंटेशन के लो राइटर में इस्वेल चेक सुरू करने के लिए निम में से किस मेनू का बिकलब चलते है इस पर चेक करना हो गरना तो आपको क्या करना है टूल्स मेनू भी दिखाया मने आटोमे आटोमेटिक स्पेलिंग चेकिंग करोगे ना देखो यह ऐसा बन जाएगा नीचे राइटर बताने लगाए आपको गलत रही है ठीक है इस जो था आटोमेटिक स्पेलिंग चेकि पंक्तियों में पैराग्राफ को बुलिट लिंग में बदलने के लिए किसका प्रियोग करते हैं तो बहुच अच्छा बुलिट लिस्ट में भी बुलिट लिस्ट और तो देख लेता हूँ एक हो तायब मेनू में भी अब है भुलिट लिस्ट है देखो यह थीक है है बुलिट लिस्ट बहुत संगे नंबर इंग बहुत सा रहा है तो यतार्y फॉर्मैट में जाओगे तो इसमें काम करो आप इसमें स्टायल करना ठीक है कि इस टायल तो शहरी सिलेप सब्सक्राइट करना की देखव फॉर्मेट में में नहीं दिखा दि Are inich और देखू यह यहां पर लिस्ट का डिरयक्ट इसक्रा इसको करना लाइन इस्टाइल इसका को ही करना आप इस्टाइल में लाइन वरागरा ठीक है तो इस्टाइल ठीक रहेगा इसलेट किये गए टेस्ट के पहले शब्द का परियोग करेक्टर करने के लिए किस शब्द का मतलब पहले कि अदने के लिए गिए टेस्ट के पहले शब्द क्या पहले करेक्टर पहला करेक्टर अच्छा उसको कहती है कैपिटलाइज देखो अभी आप इसको सिड़ेट कर लिए मालावाज क सब्द ही है ऐ तरह के समझे लोग कर है दो हाहाँ असर सब्द ही है ए ठेक्स्ट में चले है नीचे चले आना यहां पर देखो को sentence case capitalize every word every word को capitalize करना है तो आप इस पर क्लिक कर देना तो इसका देखो पहला capital हो जाएका बाकी सब किस्मॉल हो जाएका इसको क्या कहते है capitalize इस पर आप कहे दो capitalize every word पर best उत्तरापका हो जाएगा अगला लेबर तो राटिर अगुमन एफूटर डालने के लिए का तो फूटर करना है आउसे चले जाना अराम से नीजी चले आणा है यहाँ यहाँ पर देखो पूटर डालना है तो फूटर पर क्लिक करो तो फूटर गौत डिफॉल्ट पेयज च्टाइब लिगकर दोनों कॉस्चन एक ही म मिल जाएंगे लेकिन इसमें अब जब क्या मतलब है बता जे रहां तो आप समझ जाओगे ठीक है सिंपल है डिफॉल्ट इस्टाइल दोनों में रहता है एडर और फूटर ऑप्शन देखो इंसेट में चले जाओ अब देखो डाकूबेंट में टेबल इंसन करने के बिझेड कहां पाया जाता है इंसरत टेबल झाले जाओ है नंसेट टेबल देखो यह और यहां से करें ना ऑप्शन यहां भी Sako हो गया कंट्रोल जड़ दबाओंगे गायब हो जाएगा से मैं यहां से इंसेट करो नो सारी टेबल का ओफसान है टेबल पर क्लिक करो पूछे यह कितना कॉलम चाहिए आपको कितना प्रोच यह इसी तरह से कर सकते से टेबल यह तो गया से वल्के सेल के कंटिन्ट बाएंगया क्या कहलता है दाय और अलांइन में जूंड कहले कि कुछ हो गया कई दाय बाएंगव टायां वाएंगया को दायों से कौन सा कुझी यह और यह बहुस्जट और तो यह मालों आपने टेबल इंसर्ट किया यह टेबल इसके रहा अनतिन से लिए वाला इसमें आप क्लिक करो उसके बाद आप कौन सा की दबाओगे तो होता जाएगा नया रो रो का मतलब होता जैसे एक रो उपर वाला दो तीन चार पांच रो है उपर से रो बोलते हैं और दाएं बाएं जो गिनते हैं एक दो तीन चार पांच छे यह क्या है एक कॉलम मालों लास्ट में आप हो तो देखो मैंने क्या दबा रहा है देख रहे हो क्या दबा रहा हूं हुए पता हो नोशी बहुत इंबॉडर्टन पार देखो दो से लोगों को आपस में जोड़ना है तो क्या करें इसको क्या कहते हैं अभी देखो इस पे 2 सिंपल है राइड क्लिक करो यहां पर आहेगा इस प्रेट सेल यहां पर प्लस यहां पर भी आपका सब्सक्राइब में भी देखो यह मर्ज मतलब होता है सारा एक कर देखो सारा एक कर दिया आपका यही को इसी को करना चाहतें कर सकतें इसे सटेवल में यenne कहीं कि इस अब करना इसको तोय हcję नव पार्ट में करना इसको थो को अब लहाग कि नौच में नाना इनटूम प्रोपोघशन पर कर दो अच्छा इस तरह से खूल बन गया चलो खैर तो इस तरह ऐसे बन जाएगा अपका फिरहाल पुराना बराना कंट्रोल जड़ मार देना हो जाएगा इसे दो शू करोगे ना अभी टेबल में गए मर्ज कर दित दूनों एक हो जाएगा तो आपको मर्जी हुआ कि भाई हमको इ सिंपल सी बात है क्या पूँछ रहा है हां सिंपल सी बात से ही तेवल मेंमें सब कर देंगे जो भी ठेवल को करना है ना वlarda में में बहुत कुछ मिलता है प्रॉपरटी ऐक क्यूंदा के प्राइड वसकत की वाला जो बताया था तो राटे डाकुमेंट की बास उबीदा कौन सी है जिसके बदारा एक पत्र अने के लोगों को बेश सकते हैं उसको कहते हैं मेल मर्ज और याद रखिना मेल मर्ज जो होता है तो मेल में पाया जाता है यह कहां पर मिलेगा अँगा infected तो यह देखो नीचे क्या है फुल स्क्रीन च्टो शिप्ट जे दबाओ तो आपका फुल स्क्रीन देखो हो गया आपका यह अभी ऐसे करता फिर्स आएगा ? टेबल को डिलेट कर सकते हो इसे टेबल को डिलेट करत तो इसे तो होगया अच system आता है सभी जना बता रहा रहा हूं मैं राइकर में किसी डाकॉमेंन को सेव करने के लिए नेंड मैंसे किस कुन्जी का प्रियोग करेंगे शेेट सिर्फ करना का कंटोल स से बेल ओ क संटरोज condemn what clinical है मंने बताया था और पूछे तो क्या बोखेगा उसको 1 प्रीवीव पूछे तो त्रुण सब पाए जाता धियां रापनाना इस अच्ट का कंट्रोज पी और प्रिंट प्रीवीव पूछे थे कंटोज शिफ्क पोघ attent में अब देखो राइटर किस प्रकार होता देखो फड़ा सा अठपटा पूच लिए लिब्राॉपिस चिर्फ पूछ रहा है राइटर कूछ पोट्रेट मोड है सिर्फ लेंडस्केप मोड में इसमें होता है यह लेंडस्केप मोड है आपका लेंडस्केप मोड का मतलब चौड़ाई ज्यादा इसकी उचाही कम है लेकिन यह जो राइटर होता है न यह दोस्तों इसकी देखो नीचे तक रहता है इसकी उचाही ज्याद देखो, यह line break insert में पाया जाएगा आपको, insert में जब जाओगे ना तो more break, देखो, page break करेगे तो control enter, और shift enter देखो है, insert manual row break, insert column break, control, shift enter, तीन option होता है इसमें, और एक control enter, इसमें तो shift plus enter ही दिया है, वागे कुछ दिया ही नहीं है, control enter तो दिया नहीं है, control enter देते हैं, तो भी एक तरह का पेज ब्रिक के लिए होता है राइटर में लाइन के शुरुवात में जाने के लिए लाइन के शुरुवात में जाना है तो होम दबाना कैसे जिसे आप मालो यहां पर हो और कुछ लिए मैंने और आप करसर यहां पर है यहीं पर है अगर होम दबाओगे तो आप यहां का पहुंच हें गाइन लिख सकते हो है ना कि अंतर विद्ध्धर का रहसा है है मई से हमां इक इसे हैं यहां किक रहयुक्राइब किस के लिए होता है पूरे डाकॉमेंट में आप सबसे पहले पहुंद सुरूर नीयौ लग रहेगा निवसे लिवर ऑफिस सूट का भाग नहीं है तो इंटर्न एक्स्प्रोर अलग भाई या विद्व देखो पे यहां पर निव करो कि देखो यहां पर राइटर तो मालु है बेस भी एदेखो डेटाबेस के नाम से बेस जाना जाता है फर्मूला है ड्राइंग ह लेकिन इंटरनेट इंटरनेट एक्सपोर हो जाएगा Carry 1, प्रेउका किस प्रिष्ट का पर डिफॉल्ट रूप मुन दिर होता मुलत होता है पूच रहे हैं कि है अओ सब पे हैं कि हुआ कि अ Dharma इसलिवार विलम्डत्र कॉष्चां तीन चार वुस कि म्हतं हं एगा इसमें और रिखे दिखाने देख रहा है देख रहे हो। चैसे जो दिखता है ये जो दिखता है में Show होता है और minimum पूछे में पूछे तो हुश छहानवी होता है रहे डिफाल्ट पूछे तो मैंने चुह दो घणा को अब अगर अपनेम आन uzीच में। कर दो एग नहीं दो हो जाएगा अपने आप क्योंकि क्योंकि दो से कम होता ही नहीं जो फिर से मनें आपको दिखाओं मैं इक किया इंटर किया फिर दो हो क्यों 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 कि दो कि कम नहीं हो सकता मिनिम्म दो होता है कि इसमें मेनुल ही करोगे तब डिफॉल्ट में छह होता है, कॉष्चान आए. सब्च कोषी वे ऑई सिक का सभूल के ना इजी संब बड़के a breakthrough express में जहांता का की तरिकिया करने के लिए। यह कई ना करता है। जिसे?' आपको जाहेंगे अब देखो अधिकतम फॉंट कितना होता है अधिकतम फॉंट कितना होता है अधिकतम मैंने आपको बताया कि ड्रॉप डाउन मेनू जो होता है उसमें तो छान भी होता है कितना 96 और मैनुवली करोगे तो कितना हो जाए दिखाता हूं आपको मैनुवली यहां पर आप कर दो गुल्हां जी से बारास मा निकर दीए बारास माने पॉइंट अब मने इंटर किया थो त्रिफाल नाइन पॉइंट नाइन प्यागर यह रुग गया बारहा सो नहीं हुआ क्योंकि वाइड डिफॉर ओ इसमें मैक्सिमम ट्रिप्ल नाइन पोइंट नाइन ही नहीं होता है उससे ज्यादा यह वर लिए बारा पकर जाते हैं डिफॉल्ट होता है हमारा और आपको उत्तर हो जागे क्या उत्तर हो जाएगा, ट्रिपल 9.9, वैसे, डॉपड़वन में कितना होता है, चान भी होता है, यह सब कोईशन पूछा जाता है, यार रखना, राइटर में नीम में इसे, कह रहा है, मेनू में से, पेज़ बिकल्ब कहां पा जाता है, इंसर्ट मेनू अभी मैंने जैस्ट पीट, कट, कॉपी, पेश्ट, पेश्टी स्पेशल, सेलेक्ट अल, सेलेक्शन मूड, फाइंड, फाइंड रिप्लेस, गोटू, ट्रैक, चेंज, कमेंड्स, रिफ्रेंस, क्या-क्या नहीं पाया जाता है, सब पाय जाते हैं, अपको उत्तर कहा हो जाएगा, एडिट मेनू आगे और भी मिल सकता है, और क्वेश्टन पता देरा हूं, इसलिए कि तया हो जाएगा, आपका, आटोमेटिक स्पेलिंग चेक करने की शॉट्कट की देखो, ध्यान से यहां पर समझो, तूल मुझे मुझे आप चाहोगे, ति स्पेलिंग चेक का अट एप 7 है, फिर स्प यारो आपको पता होना चाहिए से, इसकी शॉट ले लेना, जो यूटूब पर देख रहे हो, क्योंकि, देखो इसका क्या हो जाएगा, शिप्ट प्लस एप 7, इस सब पता होना चाहिए, अब देखो, इसमें नीचे कंटोल भी भी दिया है, एप 7 तो आपको पता चल गया, क्या छिसरस के लिए होता है, यह उता है, सब स्कृप्ट के लिए, अभी आगे हो सकता है, पैलिस इसकृप्ड, सुपर wreck डी को और से इसको बोलते हैं print preview क्या बोलते हैं print preview का मतलब होता है कि जब print करने से पहले आप देखते हो ना कैसा दिखेगा आपको यह देखो आ गया सबस्क्रिप्ट का shortcut क्या होगा सबस्क्रिप्ट का control पी देखो सब में वी लगा होता है एस यू बी और सुपर में एस यू पी से समझ सकते हो आप अब इन दोनों में मतलब क्या होता है देखो जैसे आपने लिख्या सबस्क्रिप्ट क्लिक कर दो तो अब कुछ लिखोगे तो यह पावर की तरह हो जाए देखो नीचे कर देता हूँ देखो यह पावर की तरह होगे फड़ा और बड़ा कर देता हूँ कि को देख रहा हूँ कि you two में two कहा चला गया ऊपर अच्छा इसी को तो अगर में में आधि नीच्याया तो जो सबस्क्रिप्ट होता हो नीचे थोटा सा की लागा देता है। सुपर कोईपर होता है छोटा सा ऊपर लगा देता है की दोनों पता होना चाहिए राइटर में टेबल इंसेट करने के इस ओर одном हा। और फोपट सिर्च क्रण कया होगा गोंत जतने हैं का नेम क्या होता कि मैंने कुछ किया स्चाज नहींने है यहां पे ऊपर क्या ह sol क मतार्ट लिऊंधिक ह क्या है एक किस कि नाम से होता है अंज टायानल 1 के नाम से होता है अईसे ही 3 होता है आपने 3 को फाइव तो इट फर फाई लोग बात है इसका नाम यहोंन야지 होता है ठीक है कि I mean कि although इंडेको बीजाब है और यहां पाइल में व M लेटर विजाड ये सब कीसे काम कर ता यह सब बता है हो आपको पुरा-डेटेल तो कोड़ना जिसको 해서 जरूर ले लेना सस्ता है काफी और काफी कुछ सीखनों मिल जाए आपको राइटर में नियू स्टाइल के लिए शॉटकट की क्या होती है कि देखऊ नियू स्टाइल के लिए तो भाई पहले आपको दिखा रहा हूं मैं अथा इसटाइल में होगा कि यहां पर देखो यह मैंने इस टाइल पूछे तो एफ 11 कर देना अगर मैंने इस टाइल पूछे तो शिप्ट प्लस एफ 11 कर देना देखो निए इस टाइल प्रॉम सेलेक्शन लिखा हुआ है और अगर अपडेट सेलेक्टर इस टाइल कुछ है तो कंटोल शिप्ट एफ 11 कर देना एफ 11 एफ 11 यहां पर ज्यादा लिख्या हुआ है एफ 11 से समंद्र रखता है यह बात पारा होना चाहिए आपको इस टाइल वाला नियू लग गया तो शिप्ट एफ 11 मैनेज लग गया कि यह आपको होगा कि सर एडिट मेनु में आपने वैच तीन बार बता चुक्त है अब राइटर में डिश डिफॉल्ट दिश मतलब डिफॉल्ट विव नॉर्मल भी होता है ति इए पुन सा बाट टाइटर वार के नीचे दिखाई देता है यह बड़ा अच्छा कोश्चि बार सबसे उपर होता है, untitle1 यह title बार है, यहाँ पर title बार में यह 3 बटन पाए जाते हैं, एक minimize इसको बोलते हैं, इसको restore और इसको close, minimize, restore, close, क्योंकि क्यों क्यों चर्वार गांते हैं मैं इस लिए बता रहाँ इसके जए लाल पीला कर सब्सक्राइब बहुत कुछ कर सकते हो यह इस टंडर्ट्वूल बार ए फॉर्मेटि है अब हम आते हैं मेनू बार पाया जाता ह।ARON किसे नीचे टैटल बार के नीचे уर्क सबसे नीचे इस सबसे नीचे राइटर में किस मेनू इतल्व सार्मिय में चैश्चिशुर्षट में आगे लेगर आफिस में पेस्ट करने की स्थ कटड किए आच्छथे पेश्च वाल vídeo घा है दो बार हो गया कोई बात नहीं कि पेश्ट हो गया यह प्रिंट हो गया यह कॉपी हो गया और यह पेश्ट स्पेसल हो गया ठीक है आगे देखो राइटर के टेबल मेनु के तहत नहीं में विकल्प नहीं होता है मर्ज सेल यो तो होगा ही ऍिस्प्लिट सेल , टेबल मर्ज सेल मर्ज dapatать टो हो जब दोंते घर civils से मर्ज रोज अच्प्लिट काम नहीं होता इसको तरू जएगा मादिफ्वा दिखा रहे तो आपको अब देखो यहाँ पर अभी तो highlight नहीं है, merge cell है, कह दो हाँ sir है, split cell है, कह दो हाँ sir, merge table है, split table है, बिल्कुल है, merge row है, बिल्कुल है, तो merge row है, नहीं है, तो वहीं उत्तर हो जाएगा, simple है कि नहीं, तो एक विकलू फाइल को PDF में कैसे बदलते हैं, export as PDF, देखो, इखा़े तो प्रेट के लिए, यहा आप देखो, export as PDF, तो PDF में बदल जाएगा आपका, है की नहीं, कह दो हाँ sir, easily, तो इसका उत्तर क्या, export as PDF, अब देखो, राइटर में font size की drop down menu में से कौन सा font size नहीं उपलब्द होता है, लो, 10, 19, 24, 13, 10, 19, 24, 13, देखो, बढ़ा कर देता हूं, माल लो यहाँ तो 6, 7, 8, 9, 10 तो हई यह, साठे 10 भी हो, लिख लो, साठे 10 तो होता है, पर इसी 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16 के बाद, फिर गयफ होने लगता है, देख रहा हो, दोला के बाद, 18 आजाता है, देख रहा हो, 18 के बाद 20, मालब दो दोग गयफ होने लगा फिर, फिर बीच में 20 देदेता है, देखो, जैसे बीच में 10 दिया था, फिर 20 भी देदिया बीच में, है न, लोग ऐसा टोपी बाद आज़ा दमी है, दिया रखना, दिया रखना, 22 भी होता, जैसे साड़े दस का डबल 21, 21 का डबल 22, यह सब रहता है, बीच में, है न, 19 नहीं इसमें, 16 के बाद 18 आगे, 18 के बाद 20 आगया, उत्तर क्या हो जाएगा, 19, आप समझदार हो, समझ गये, कि 19 नहीं है, और कुछ पूछेगा ता आप कल दोगे, एक और कुछता ह है, 28 वाला, पूछेगा की, यहां से, यहां से पूछेगा, 26 से लेके 32 के बीच कुछ रहता, कौन सा नहीं रहता, 26 के बाद 26, 28, 28, 24 हो जाता है, ध्यान रकना, ठीक है, 28 के बाद 4 जुड़ जाता है, जैसे 18 के बाद 2 जुड़ता है, देख रहो, मतलब, यहां पर देखो, जब 16 पहुंचा, 16 के बाद 2 जुड़ जाता है, 18, 18 के बाद 2 जुड़ता रहता है, 21 भी बीच में रहता है, आप समझ चुके हो, मीद यही है, राइटर में वर्ड काउंट ओप्शन कहां पाया जाता है, क्या पूछ रहा है, पविलन लिवर ओपिस राइटर, तो वर्ड क यह क्या है, पेज 1 आफ़ यह क्या है, दस वर्ड है, 24 एक रेक्टर है, यह क्या है, डिफॉर्ट पेज स्टाइल, इंग्लिज, लैंग्वेज है, यह सब देख लो, इस स्टेटर बार में जोम भी पाय जाता है, जोम इन जोम आउड कर सकते हो, आप प्लस लैंग्वेज ल हो गया न उत्तर, अब समांट पाठ के थोड़ा ऊपर दिखाई देनेवल आक्षर को क्या कहते हैं, अब जश्ट मने बताया था, ऊपर दिखाई दे तो सूपर स्क्रिप्ट करना आप, और नीचे दिखाई तो सब स्क्रिप्ट करना, ठीक है, सूपर, तो सूपर में देख और सबस्क्रिप्ट मतलब नीचे और इसका सॉटकट की कंटोर शिप्ट भी, तो बोलोग नहीं आप, अब सूपर स्क्रिप्ट, सबस्क्रिप्ट, एंबोस, इंग्रेविए सब क्या होता है, तो इसको फॉन्ट इफेक्ट, तो क्या कहते है, फॉन्ट इफेक्ट, इसको फॉन्ट इफेक्ट्स ही करना, इसको फॉन्ट इफेक्ट्स ही करना, यह अलग होता है, अलग अलग दुनिया है, जैसे एक तरह का, तो इसको इफेक्ट्स में करना, इसको देखो, एफ सेबन क्या करता है, पूश रहा है, एफ सेबन स्पेलिंग एरर बताता है, है न कि अब सेवन क्या करता है इस पेलिंग बताता है आपको बिल्कुल सब क्योंकि यहां पे स्पेलिंग बारे में है इसे क्लिक करो ना बतायागा सब कुछ यही वह ऐसा वैसा क्या है क्या नहीं यह तो बताता है सब डेटेल पढ़ा चुका हूं मैं देखो यह भी कोशन करमसा एक सेंटीमेटर और दो सेंटीमेटर है यदि आप आकार सब मेनूं के इस्षित्म पंक्त उचाही चुनते हैं तो यह हो अब इसको इंगलिस में पढ़ना पड़ा कि नहीं तो को इन्फीजन हो जाएगी शिक्स रो इंसेर्टेटेड टेवल डाकोमेंटेश ओफ लि आपका और कॉलम भी चे करेता हूँ देखो यह एक दो तीन चार पांच छे रो काई है कैद आ साथ चेड़ है आगे क्या बोल रहाइए है आगे आगे बोल रहा है हाइट ऑफ फ़र्ड रोह एंड फोर्ट रोह एंड फ्रट रोह एंड तू सेंटिमेटर अड़ प्लस और फो रो हाइट रो हाइट का है एक सेंटीमेटर बोला तो इसको आप एक करके एक करके ओके कर दो यह एक सेंटीमेटर हो गया और उसके बाद फोर्स रोक बोला दो सेंटीमेटर इसको करके साइज में जाओ रो में इसको आप दो कर दो दो सेंटिमीटर कर दिया है मैंने देखो यह दो हो गया यह एक हो ठीक है अब आगे देखो क्या बोल रहा है अब इसमें जैसे मैं इन दोनों को च्रट किया अब माने क्या क्या टेवल मैंने गया अब यहां पर साइज में ही मिल जाता यह भी optimal Hope रो हाईड है भी बोल रहा आ ना optimal क्या करता है बराबर बना देता है दोस्तों अभी option क्लिक किया हूं देखो दोनो बराबर हो गया एक्ट्व फोग इसमें और थेहां कर हुछ लगाए प्यार रखना optimal जो होता है वे बरावर बना देता है इसमें और भी विकल्फ होते हैं कौन-कौन से तो इसमें तो इसमें अब देखके टेबल मेनु में जब जाओगे यहां पर optimal होता है minimal होता है minimal करोगे तो फिर वैसे कर देगा है आपका minimal मतलब default तरह का बना देता है पहले जैसा ठीक है और और कोई है और साइज में optimal minimal बाकित हो यहें जैसे नॉर्मल वही चीज काम करेब इसमें भी करें दो वही चीज काम करता है बस उह कौलम वहॉला कॉलम के लिए यह वह क्या बड़ और लंब लंब वह को इससे ही को आप ड़ते हो नहीं सिक्स रोई इन इंसर्ट टेबल इस में भी 6 रो है अच्छा ठीक है इसलिए मैंने साथ में question भी लिया था how many row that table will now contain if you selected the third, fourth and fifth row कह रहा है कि अगर आप 6 row है ठीक है 6 row है मान लिए मैंने इसको भी आप इसकी size मैं कर देता हूँ सब के बराबर हो गया size ना अब कह रहा है third, fourth और six row मैंने insert का लिए चलो कल लिया अब आगे क्या बोल रहा है फिर उसके बाद कह रहा है and choose the option row above of insert sub menu of table menu कह रहा है कि insert जो sub menu होता है table का उससे आप row above का option चुन लो देखो अभी table menu में गया मैं तो insert का option यह है insert में row above कह रहा है ना मार दिया मैंने रहा है अब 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 देखो question पूछन आप कितने रू हो जाएंगे देखो बढ़ गया की नहीं देखो अब 9 हो जाएंगे साथ में देखो template के लिए OTT कर देना template के लिए OTT होता है open text template ठीक है writer में auto text control F3 के लिए होता है बिल्कुल सही है यह अभी just आया था भी देखो मैंने tool menu दिखाया था आपको यह है auto text देख रहे हो इस तरह से आगे देखो toolbar विकल्ब द्रिश मेनू के अंतरगत मौजूद होता है बिल्कुल होता है यह क्या है अब toolbar आपको दिखाता हूं कि आगे दिखो क्या कह रहा है कि निम में से कौन सा लिब्रा ओफिस राइडर के टूल्स मेनू का विकल्ब नहीं है अच्छा वही जो हमने देखा था किसा find error drawing edit उसी का पूछ रहा है जो भी just मैंने दिखाया एक टूल्स मेनू तो यह है इसमें तो एक भी नहीं तो मैं समझ रहा हो यह question पूछना चाहता है विव में जो टूल्स वार होता उसकी बात कर रहा है तो क्या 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 था इसमें देख लेका एक बार पूइंट है कि देखो कि edit point लिखाये कि नहीं लिखाया बिल्कुल लिखाये कहीं वो दिख रहा है क्या एरो नहीं आपको उत्तर क्या होझाए और यहां पर कहीं नहीं है उत्तर आरो नहीं होता यहार रखना आपको ठीक है राइटर में track change का विकल्प record करता है जैसे यह रिकॉंड करता है कोई चीज इसको रने रिकॉंड करता है कोई ऐसको रहा है इसका मतलब क्या है यह इतार होता है जब आप कोई काम करोगाना रिकार्ड करके रखता है देखो रिकार्ड का मतलब उसको पता रहता है ये ये काम किया है राइटर में ctrl G क्या है टो ctrl G का मतलब होता है ग्रूंड क्या होता है go2 लगू टू कहां पे कहीं पे आप पर जैसे टेक्स पर आना चाहते हो लगोंद अब देखों और आप्ट इस रॉइटर में डाकूमेंट में पेज नॉम्मर इस्टिस बार के किस तरफ दिखाई देता है अभी Just Money status bar दिखाया और buy side page number दिखाय दे रहा था कि नहीं दिखाय दे रहा था buy side यहां पर ध्यान देखो page one of one पे तो buy side ही दिखाय देता है तो left हो जाएगा राइटर में table की column चौड़ाई बढ़ाने के लिए किस कुझी का प्रयोग किया जाता है देखो अगर दोस्तों stable की को चौड़ाई बढ़ाना चाहता हूं तो तहीं तरीक्या होता है एक तो आप इस पर इस पर क्लिक करोगा ना देखो यह ऐसे बढ़ा सकते हो आप देखो बढ़ गया दूसरा इस से भी बढ़ सकता है नहीं यहीं ठीक है इसको यह रहने तो अपने अड़े पर देखो यह पकड़ के हम बढ़ा सकते हैं तो इसको उचाई भी बढ़ा सकते हैं ठीक है यहां से पकड़ के दूसरा इसमें shortcut की पूछ रहा है shortcut की अगर मैं दिखाऊं आपको देखो बढ़ रहा है कि नहीं कहते हां सर बढ़तो रहा है किस से बढ़ाया मैंने यह बढ़ाया मैंने alt प्लस right arrow left arrow करने पे घटता है right arrow करने पे बढ़ता है कि इस्टाइल में में कौन सा ब्युक्रप उपलब नहीं होता तो देखो इस्टाइल में जब जाओंगे हेडिंग वाले में तो हेडिंग वन हेडिंग टू हेडिंग थ्री इन इन सबका shortcut की control 1 control 2 control 3 होता है नोट कर लेना ठीक है इसका उतर क्या control 4 क्योंकि यह तो option में था नहीं था नहीं था याद रखना control 1 2 3 नहीं होता है 4 नहीं होता है एक कोच्छन बड़ा लंबा है कि लिप्रोख राटे के डाकॉमेंट में 10 पेज है केवल दूसरे तीसे और चौते पेज को प्रिंट करना चाहते हो तो कौन सा विकल्प कह रहा है कि मान नहीं देख लेते ह अब भी माल लो एक पेज है तो दस पेज करने के लिए कि यहां पर क्या करते हैं लोग इसे कुछ लिक दो न हो जाएक दस पेज अभी कि पेश्ट कि पेश्ट कि पेश्ट कि अब यह वा चे शाट सात पेज हो गया है है अव आठ हो अचोगे नुख हो गया माल दस हो गया इसक्शन भाल जाता है है एक जाओ मिंट में है एक से परिंट में जाता हूंब अब क्या पूछ रहा है है कि यह पूछ रहा है कि कौश्चन देखो कि कौन सा जहां पे आप 10 पेंट करना है कह रहा है कि सिर्फ आपका दूसरा तीसरा और चौथा ही प्रिंट करना है मालो तो आप यहां पेज करोगे। रहारा दूसरा तीसरा और 4 यह बोल रहा है ना यहां पे पहला अप्शन लिखा था तो और दो से चार दो से चार जब करोगे ना तीन पेज देखो सेलेक्ट हो गया दूसरा तीसरा चौथा देखो यहां लिखना एक दो तीन तो यहां पर देखो पहला ओप्सन जो दिया है वह सही है मतलब यह काम करेगा खुद ही बताएगा और यह वाला वी वाला चेक करते ह है जैसे तीनों पर अलग अलग जैसे यहां पर आपने लिखिया दो फिर कॉमा लगाया फिर तीन लिखा फिर कॉमा लगाया फिर चार लिख दिया तो क्या देखो यहां पर तीन पेज आ रहा है बिल्कुल देखो एक तीन पेज यहां पर सेलेक्ट है बोल रहा है कि तीन प लिख क्या रहा है ना मतलब समझी नहीं पा रहा है यहीं आपको उत्तर हो जाएगा और एक ओफ्षन था कि कलेता ओभी लास्ट वला ऐसे था नहीं यहां पर तीन से चार देखो इसमें भी आ रहा तीन पेज मतलब सिर्फ एक ओफ्षन जो थर्ड नंबर पर लिखा था यह सी नंबर पर यहीं आपका उत्तर हो रहा है ना यह काम नहीं कर रहें पुछा कौन सा काम नौट वैली इस्टाइल नौट वैली इस्टाइल यह ध्यान रखना यह तो मैंने आपको दिखा दिया कोई कंफ्यूजन आपको नहों कि लिए रहा है चले आप अगले कोशन पर यह दिखो ही है कि अपर केस ओबर केस तो अपर केस अगर आपको करना है किस कुझी का प्रियोग करेंगे हम लोग इसको बोलते हैं साइकल केस आप अब यहां पर इस टाइल नहीं फॉरम टेक्स्ट में जाओ नीचे देखो के देखो देखो इसका शॉटकर किया लिखा है शिप्ट प्लस एफ्ट्री लिखा है ठीक है इसको हटा के मैं फुद अपने कीबोर से दबाता हूँ शिप्ट दबाया एफ्ट्री दबाया देख देख रहे हैं इसका क्या हो रहा है यह टेक्स्ट देखो बस आप पहले बड़ा हो गया सब फिर सब चोटा हो गया फिर ऐसा हो गया फिर ऐसा हो गया फिर ऐसा हो गया फिर ऐसा हो गया तो यह इसको क्या बोलते हैं इसी बोलते हैं साइकल केस और इसका सॉटकट की प्रफोंट किया है देख लेते हैं कि देखो किया लिखा लिवरेशन लिखा है यह होते हैं लिवरेशन स्रेल्व होता हैि मैं पूछे तो इसमें भी बठा इसो आप काल्ग देखْलोगे वैसे आप दिखंगर डिफार है एलो आपको करना है ठीक है कभी भी बहुत पूछता है क्वेशन पहले ब्लू होता था यह लिए कि अभी रेडी करना है इसको बस ब्लू के चकर पढ़ना मताब लोग ठीक है किसका देखो डिफॉल्ट लिवर आफिस कलर ब्लू करना ह। तो हाइलाइट कलर के लिए होता है ना कि किसी और की देखो अब जैसे यहाँ पर देखो भी दिफॉल्ट हाइलाइट कलर यहाँ पर क्या है किसी का पूछ रही है यहां पर यह पूछ रहा है यहां पर पूछना चाहता है इसे लिए यह ऐसा कुछ लिखा नहीं एक्स्ट्रा कभी कभी लिखा रहता है राइटर में कमेंट अड़ करना हो तो कंट्रोल ओर सब्सक्रा अगला देखो है राइटर में सभी खोले गया को सहजनी के लिए से जनी वाल सबको आपको जितने आपने खूल रखा है सब को करना यहां पर देखो कि save all का भी option यहां पर मिलता है file menu में पाई जाता है देखो file menu, file menu क्या पाई? new, open, open remote, recent documents, close, bizarre template, reload version, save, save as, remote, save remote, save a copy, save all, export, export as, send, यह सब पाया जाता है exit, digital signature, property, printer, printing फाला, सब कुछ ना पायाता है, file menu में पाया जाता है writer में print preview का shortcut की shift plus o होता है, control, shift o मैंने कई बार बता चुका हूँ अपको और print का कपूछे तो control p होता है, cut करने की shortcut की control x होता है, sorry, इस control x तो b number पे है इस पे है, b number पे है, और यह copy के लिए होता है, control c, control k hyperlink एड़ करने के लिए होता है याद रखना, किसके लिए भाई है, link, यहाँ पे आपको, ओ भी होगा, insert menu पाया जाता है insert menu में जब जाओगे, तो hyperlink कहा है भाई, यह है, hyperlink control k होता है, होजाकता हो, न मिले question यह, आपको मालूम होना चाहिए बराबर पूछता है, redo करने का control y होता है, मैंने बताया, repeat करने का, क्या होता है, यहाँ पे दिया था, edit में, control shift y, तो यहाँ पे लिखाया देखो, control shift r लिखाया स्वारी, control z होता है, undo के लिए, control y होता है, redo के लिए, print preview, राइटर में portrait ही होगा भाईया, confuse मत होना, क्यों, क्योंकि राइटर का जो actual में by default होता है, वो portrait ही होता है, portrait का मतलब मैंने बता दिया कि उंचाही ज्यादा होती है, चौड़ा इक कम होती है, confuse मत होना, आगे देखो, बुलेट लिष्ट जोड़ना है, तो shift प्लस f12, अभी just मैंने बताया था आपको देखो, bullet list का ये है, ये है, ये है, ये है, बुलेट लिष्ट, मतलब format में मिल जाएगा, नहीं सोचो आपकी सर, format कहा ही है, format में देखोगे, तो मिल जाता है, ये, list में जब जाओगे, तो य यही चीज हम यहां से भी कर सकते है, formatting toolbar से भी कर सकते है, आगे देखो, राइटर में double underline करना है, तो control D अभी just मैंने दिखाया था, single करना है, तो control U कर देते हैं, राइटर के किस menu में mail merge अभी just मैंने बताया था, tools में पाया जाता है, ये तो हाँ सार बिलकुल पता है हमको, पता तो हो गई आप लोग को, राइटर में auto save की default interval value क्या होती है, ये कहां से पता चलेगा भाई, ये आपको tool menu में जाना पूरेगा, सबसे पहले, देखो ध्यान से भी समझ लो, बड़ा दंदार चीज है, tool menu जाके जो सबसे नीचे option के option है, वहां पे चले जाना, ठीक है, अब उसके बाद ये मिलता है, load and save में करो तो general में हां मिल गया, देखो बड़ा का देता हूँ, अब save auto recovery information every यहां पे 10 लिखा हुआ है, every हाईलाइट हो गया, जब क्लिक कर दो गया, इस पे क्लिक कर दो अपने आप आपका 10-10 मिनिट पे जब आप कुछ काम करते हो, भूल ग क्या समझे, अब इसका कभी कभी पूछ सकता है, maximum क्या होता है, minimum क्या होता है, तो मैं बढ़ाते जा रहा हूँ, देखो कहां तक जाता है, यह, 60 के बाद देखो तो रुप गया, कहे दोहांसर 60 के बाद यह रुप गया, अभी देखो उपर का option ही खतम हो गया, minimum अगर जहां मिला यह, यह मिला जब आप टूल मिनू में गए, option में गए, उसके बाद आप यहां पे load and save का option मिलता है, उसी में यह मिल गया, ठीक है, कहे दो ठीक है सर समझ गया, एकदम clear हो गई है, 10 मिनिट तो default हो गया, maximum पूछे तो 60, minimum पूछे तो 1, अब बता लोगे ना, बिल स्टाइल के लिए पूछे तो F11, नेविगेटर के लिए पूछे तो F5, फुल स्क्रीन आपने देखा, डेटा सोर्स नहीं पूछता वैसे, पूछ लिया तो control shift F4 होता है, कितना पूछेगा, लोग परेसान करते हैं, फिल्ड नेम पूछे तो control plus F9, बड़ा shortcut की है, आपको और तयार तो करना प्राइब, हाँ, यह बहुत पूछता है दोस्तों, फॉर्मटिंग मास का, control F10, नोट कर लो इसको, फिल्ड सेडिंग भी पूछ लेता है, control F8, चलो, राइटर में यह क्लास देखने के बाद ना पक्का पास हो जाओ गया, मैं गारंटी ले रहा हूँ, O level, triple C चाहिए जो हो, आपका एक्जाम दोनों में, राइटर में maximum जों कर सकते हैं, देख, हाँ, यह question मैं इसलिए ले लिया, यार यह बच्चे इसमें confusedly हो जाने हैं, क्यों कि सर यार, maximum इसमें तो 4 option दे दिये हैं, maximum का, 600 होता भी, आपने बताया, 600 होता है, इसमें क्या करे तो भाई 80 कर दो ना, इन 4 में से तूँ सब ज़्यादा कौन कर सकते हो, 80 कर सकते हो, 80 कर सकते हो, यार रखना ऐसे question और भी पूच सकते हैं, तो आप confusion मत होना, आप इन 4 में से 80 सब सब ज़्यादा कर सकते हैं, तो किसी file में रिखता है, तो किस menu, menu में tool menu होता है, error वगेरा, सब tool menu में ही हम बिखल करते हैं, है ना, कि दो बिल्कुल सा tool menu में ही कर, अब देखो, by default कितनी heading होती है, भी just मैंने बताया था, तीन heading होती है, तो तीन हो, heading 1, heading 2, और heading 3 होती है, Libre office writer में chance text पर lagu shelley को copy करने के लिए, निम्न में से किस बिकल्प का उपयोग किया जाता है, तो इसको कहते है, clone formatting, clone formatting का मतलब क्या होता है, clone मतलब होता है, हू बहू एकदम वईचा का वईचा, तो इस चीज को, अगर आप कहीं पे apply करना चाहते हो, तो जैसे आपका color है, मो पे समाप्त होता है, ही के दोस्तों, उम्मीद है कि आपको writer पूर अच्छे समझ हमा गया है, अब हम आगे बढ़ते हैं, कैल की तरफ, chapter number 4, MCQ, किसका है, कैल का है, तो यह chapter दोस्तों, बहुत ही खास इसलिए हो जाता है, क्योंकि 20 marks का इसका बेटेज है, 20 number का, मतलब Libre office writer भ यह वेटेज, actual में है, वो 2020 marks का है, मतलब 60 number, एक class अगर अच्छे से आप देख के जाते हो, तो 60 number का आपका काम हो जाएगा, पास कराने की ताकत रखता है, यह class बहुत important है, इसी बात पर जो लोग YouTube पर देख रहे हैं, लाइक जरूर कर देना भाई, पहला question आपके सामने है कि Libra Office कैल के क्या है, एक तरह का express sheet है, simple सी बात इसमें कुछ सोचना है नहीं है, मालो, यह बहुत simple question है, लेकिन आता है बार बार तो आपको पता होना चाहिए, writer क्या है, word processing है, ठीक है, और impress क्या है, एक presentation है, ठीक है, यह presentation है, impress जो होता है, presentation होता है, और यह write, कैल के जो है, आ work sheet software है, यह भी question पूछ सकता है आपको, तो देखो, वीजी कैल के नाम से बहुत popular, सबसे पहला माना जाता है, कि यह starting में आ गया था, market में, और multi plan, यह भी एक तरह का, इस पर seat है, तीनों इस पर seat है, lotus भी, इस पर seat program होता है, ठीक है, देखो, सबसे पहला work sheet कौन सा था, कुछ लिए question यह, पहला work sheet का मतलब यही, जो आप पढ़ रहे है, इस पर seat को work sheet भी कहते थे हैं, ठीक है, इस पर seat worksheet, वीजी कैल के सबसे पहले आते, market में, अब इस पर seat में data कैसे अर्गनाइज होता है, तो data, देखो, जैसे इस पर seat है, इसमें यह क्या है, जैसे ABCD जो लिखा होता है, इसको कहते है, row, ठीक है, अब यह आगे बहुत को सीखो गया आज आप, तो row और column में अर्गनाइज होता है, तो आपको करना है row और column में अर्गनाइज होता है, column और row की क्या कहते है, तो cell कहते है, जैसे अब यह column और row से क्या बने गया, यह cell है, इस cell का क्य प्लस से स्टार्ट होता है तो प्लस से नहीं बराबर से होता है तो प्लस से नहीं बराबर से ही होता है ध्यान रखना है आपको ठीक है लिबर ओफिस कैल की डाकूमेंट का एक्स्टेंशन ओडियस जैसे आपने देखा था राइटर में ODT होता है वैसे इसमें अगर आभी कोई सेव करते हो आप मालो कैसे अपर सेव किया है देखो यहाँ पर बाइडिफॉल्ट ओडियस आ रहा है और यह अंटाइटल वन ही होता है दो इसलिए आ रहा है क्योंकि हमने खोल रक रहा है न राइटर भी इस वाज़से दो लिख्या रहा है वैसे एक ही करना आपको अगर पूछे नाम क्या होता है अंटाइटल वन और extension क्या होता है ओडियस चीए कैंसल कर देता हूं मैं इसको ओडियस होता है ओपन डाकूमेंट इसका मतलब होता है और जो XLS यह किसका है यह Excel का होता है ठीक है Excel का है इस पर सिर्ज के टाइटल बार में कितने कंट्रोल बटन होते है अब देखो टाइटल बार की आप राइटर में पूछ सकता है यह कैल की में पूछ सकता है और 1946 में पूछ सकता है किसी में पूछे तीन बटन होता है ताइटल यही है इसमें तीन होता है । कौन कौन बन्हें बताया था वह से अभी इनिमाइच मैख्सिमाइच अलोड रीके जेकी माइच मैक्सिमा एडिक जोड इसी चीज को अगर Україतर में देखे तो यहां पर इसको बोलते हैं minimize, restore, down, close button ऐसा इस तरह से इसको कहा जाता है फुल में लाकर तीन होता है इसको लिख देना है 3 ठीक है formatting toolbar के नीची भाग को क्या कहते हैं अब देखो ये भी बहुत important हो जाता है formatting toolbar पहले देखो कहा होता है मैंने आपको समझाया था ना देखो सबसे उपर क्या है title bar इसको जश्ट नीची कहा है menu bar उसके जश्ट नीचे तूल वार इस टैंडर टूल वार ये है ठीक है उसके नीची जो होता है ये जो है ये ये है आपका formatting toolbar है ना यहां पर format औगरा करते हैं box है name box के में दिखाई देता है हमारा cell का address उसके जश्ट बगल यह फार्मूला यहां पर लिखते हैं पूरा मिला की फार्मूला वार इसको कहते हैं फार्मूला बार किसके नीचे होता है ये है इसको क्या बोलते हैं formatting toolbar के नीचे होता है प्लस name box के भी दाइने होता है ये name box ह ना इसको ना इसको केछ देते हैं है इसके नीचे इस परे मुलता फॉर्मूला बार होता है कि मिख सो करना ने को किस से दर्साया लो दो परफिट समझ लो यह अवी सीड जो लिखा है कॉलंग है बिचलो लिख शे न G 123 क्या है रो है तो अब रो के बारे मैं नहीं बताऊंगा मैं 123 रो को कहते हैं इसलिए बोल रहा हूं मैं कि जो PDF आपको मिलेगा उसमें ज्यादा चुर्ण होंगे तोसको पंढ़र नहीं बीसकों जुप होता है अभी इसको अभी देखो गें न में यहांपे जैसे आपने लिखा दो हूर का इसकी अंदर चले जाना ब्रिकेट के अंदर 5,2 अब इसको एंटर जब करोगे तो 25 आजाएगा मतलब इसके लिए होता है खास करके पावर 25 ही आएगा उत्तर पावर के लिए अतर ध्यान रखना है ठीक है कैल कि में सीलिंग सीलिंग क्या करता है पता है आपको सीलिंग जस्ट उपर वाला निकालता ह है का दिखा देता हूं आपको ये भी सीलिंग कर लों क्या तक कोदेखों की होता है तब-तब दिलिख लोंगा मैंने कावी करने तेपहला हो जrecee ॥ा अं में नट सेफों कि झाल न ट Caitlin आपके लिखते हमों बराबर ज्रूर्र लिख दिया यह ठीक है बराबर और आइस औरб से कितना था कि 159 अप वानट शीटी फाइड या इसका मतलब सब्सक्राइब सुझाए आपको जब कभी भी सीलिंग और फ्लोर एक होता है फ्लोर के बारे मैं समझा दूंगा मैं होता का है 15 से यह मतलब टेवल पढ़ेगा माल लो 15 गुड़े 10 150 होता है 15 गुड़े 11 150 होता है तो सीलिंग का मतलब होता है कि उसके ज़स्ट सीलिंग मतलब ऊपर और फ्लोर मतलब नीचे सीलिंग जब पूछेगा तो 15 से कटना वाला संख्या होनी चाहिए 15 का मल्टिपल होना चाहिए लेकिन बड़ा वाला जैसे 159 से बड़ा होना चाहिए 15 का मल्टिपल तो 15 का मल्टिपल तो 15 सो होता है आएगा नीचे वाला आएगा मतलब Сीलीग होगा तो उपर वाला रोगा तो नीचे वाला इसमेंfik जायेगा तो क्या आएगा ऐसा पूछ रहा है तब कर देखो A1 से लेके A5 तक A1 तो यहाँ पर है है ना A1 यहाँ पर है A1 में माल लो 4 है 5 है 3 है 8 है अब क्या था उसमें पता नहीं आपको समझा दूँगा इसमें क्या बोला कि अगर आप किसी भी क्या बोला है कहीं पर भी समझा लगा सकते हो कोई इक से नहीं कहां पर लगा देता हूं क्या लगा दिया बराबर लगाना बहुत ज़रूरी है सम इफ ठीक है सम इफ लगाने के बाद आप यहां से अ आप यहां से इस पर अंदर आ जा और पूरा यह से लेकर यहां तक कर दिया मतलब ऐसे लेकर फाइप तर चीख है उसके बाद बोला है कि यहां पर कॉमा लगा के तीन लिग देना एक तो बॉला थे था तो इसको जब में 3 है तो वही 3 ला दिया उत्तर यही खेल इसका अगर यहां पे कुछ न लगाए हम अगर इफ न लगाए यहां पे तो क्या आएगा तो पूरा जोड़ आपको दे देगा जो भी हो गई यह पूरा यह सम से हो सम मतलब जोड़ना इफ लग गया तो कंडिशन दे देता है जहां पे तीन हो उसी को जोड़ेगा बागी किसी को यह नहीं जोड़ेगा इसका उत्तर तीन आएगा बस क्योंकि तीन सिर्फ एक में ही है ठीक है सीधी सी बात है इस बीसिट में किसी अन्य के अंदर फंक्सम को क्या करMother करना इंडर फंक्शन लगता है इसको नेश्डेट फं कि दूल जाता है जों यह नो इक मि our इस शेल को अंा चाहता हूं रिस को इसवलेट करना चाहता हूं और डिलेट सेल किसमें होता है भाई चीट में होता है हां डिलेट सेल का सौटकट की होता है कंट्रोल प्लस माइनस ठीक है और इंसर्ट सेल का होता है कंट्रोल प्लस प्लस जब इस पर क्लिक करोगे आप देखो यह यह आता है क्या क्या रहा है शिप्ट सेल अप शिप्ट सेल ले से टिप्ट से अप है और लेट मतलब ऊपर की तरफ और वाएं की तरफ कर देगा जब डिलेट करोगे तब ऊपर और वाएं अगर यही इंसर्ट करना चाहोगे तब जैसे अभी मैं बाँने इसका रहेगा तो डाउन और राइट रहता है महलों इंटायर और इंटायर कॉलम तो रहेगा नतटानी तरफ और बाटी नहीं रहता जब जोड़ोगे तो पूछेगा नीचे जोड़ना चाहते हो कि दाहिने साइट और जब हटाओगे तो कहेगा उपर करना चाहते हो कि बाएं समझे नेचे आप समझदार और समझ गया है अब आगे बढ़ते हैं दोनों बता दिये मैंने कॉलम का 5 रो कटान बने सेल तो C5 हो जाएगा, सिंपल सी बात है, किसी सेल एडर्स में रो या कॉलम में नाम से पहला डॉलर लगाना क्या कहते हैं, उसको कहते हैं, डॉलर अगर डग गया देखो, उसको absolute कहते हैं, मतलब देखो, इसमेरे, जैसे यहां पर मैंने, कुछ भी ज लिखा है, तो A5 एक relative है, अगर यहां पर भी A5 लिखा आपने, इसमेरे डॉलर लगा दिया, यहां पर और यहां पर, इसको कहते हैं, absolute, और अगर एक में डॉलर लगाओ, जैसे ए लिखो उसके बाद, डॉलर लगाओ, फिर 5 लिखतो, तो देखो इसको कहते हैं, mixed, तीन तर देखो, इसका काम यह होता है, जैसे आप माल काम लो, इसमें आपने लिख दिया, 5, 5, 4, 9 होता है, 2, 5, 2, 7 होता है, और 5, 3, 8 होता है, और यहां लिख दो, 5, 1, 6 होता है, इसको मैं हटा दिया, इसको भी इसको घटा दो, सिर्फ इतना है, अगर मैं कहूँ, यहां पर लि одной मैंने बराबर ध्यान समझना और बड़ा कर दो क्या किया यहां पे लिखा मैंने बराबर और लिखा सम मैं यह तो ठीक सर अपने सम लिखा उसके बाद इन दोनों को मैंने add कर दिया, a1 और b1 a add हो गया जैसे मैंने enter किया, तो 9 आ गया पैद वहाँ सार 9 आ गया अब इसी को पकड़ के जब खीच होगे न देखो ये 5, 2, 7 जोड दिया 5, 3, 8 जोड दिया 5, 1, 6 जोड दिया इसको कहते हैं relative, relative का मतलब होता है जब आप इसे खीच होगे न भागल भागल का जोड़ता चला जाएगा अपना जो address change होता जाएगे, देखो इसका address हो गया a2 b2 और इसका address हो गया a3 b3 है न, तब का address change हो गया, लेकिन दोस्तों इसी चीज को अगर मैं यहाँ पे जैसे a से पहले आप लगा दो dollar, जैसे यहाँ पे लगाया है मैंने देखो, और one से भी पहले dollar मतलब dollar का मतलब lock कर दिया अब भी दिको समझ जाओगा आप खुद, यहाँ पे comma कर दो नहीं, आपको समझ में नहीं आएगा यहाँ पे comma लगा दिया comma का मतलब होता है सिर्फ दो जैसे यहाँ से लेकर यहाँ तक और जो लगाया था उसका मतलब होता है comma का मतलब सिर्फ दो होता है मतलब a और b और अगर colon लगा दोगे colon का मतलब होता है यहाँ से लेकर वहाँ तक, मतलब पूरा जोडने लगेगा ति चक्र में समस्स मद Kingdom जब लगा गई तब किया होता है कुसि होता है अब एक त्हीं być काव होगड है दूसरा नहीं जैसे यह उतलौ के यह वाला अपने के लि Griffin लawan आपने लाप हम दिए चार दो छे चार पांच नौ या रिक पांच मतलब क्यों कि आपने लॉक कर रखा नैं इसको देखो यह एवन होग है यहां पर देखो यहां पर एवन चेंज युगा नहीं वह तो डॉलर लगाने का कंद यह तो बीघृ छेंज होगा कि नहीं पुद्षित भी तीश काम नहीं होता अभी कभी जरूत पढ़ गए पढ़ गई आसी नहीं इसका देखो बस नाम उसका होता है कि मिक्ष्ट है उसको जारा सेंसर मत लेना किसी फार्मूले में एफाइव सले ड्रस निमनें से किस प्रकार का सेलर रफ्रेंसिंग है तो मनें बताया आपको कि यह रिले जिस्ट है आगे देखो एक चार्ठ को संपहत्त करने के लिए इनिमें से क्या किया जाता है संपादित करने की Doble ुप करें को दबल क直接 करेंगे म sih झारत ऑब Douglass buenos पर आप बस डबल कलिक मान दो करेंगे देखें मिएات के लेक्ट कानटोल प्लस किप्लस डॉलर राव लिखे है वह अने बैज के रहें नबर होगी ना शुक्त कुण अनुल तर यह लोग नंबरिय देकंEZ में के लोट कहले परता है उसमें यह लोग इस ना से सब्सक्राइब होगव ऐद स्वार्मेटिंग क्लिक करोगे तो करेंसी पहलेकर करता हैं तब पर आपको देखो यह अभी नहां पर्संटेज में यहां पर देखो पांच लिख दिया है करेंस दिया है देट में तीन लिख दिया इसको आप नोट कर लेता है वीडियो रोब के पता होना चाहिए ये भी लेकिन डॉलर इसका परेक्ट उतता रहे ठीक है परसेंटेज पुछे तो परसेंटेज पामर्टिंग अब इसको तो राउंड टू सेवन फाइब माइनस टू राउंड का मतलब क्या होता है राउंड और ट्रंक दो तरह पूता है दोस्ता हम इभी थोड़त बताड़े तमब को क्या लिखा था जो भी लिखा हो यहां पर लिख दो राउंड बराबर लिदो राउंड अब इसके अंदर आप क्या लिख दो 275 था 275 और माइनस टू इसमें क्या करेगा ना यह जो लास्ट का दो है ना जीरो बना देगा इसको 75 को जीरो बना देगा प्लस यह देखता है कि 275 है वो 200 और 300 के दीच में है कदो पक्का है है ना जीरो बनाए गई यह तो 200 लिखेगा यह तो 300 लिखेगा तो जिसके ज्यादा नजदी को वही लिखता है इसका नियम है यह तो 255 देखा यह तो 300 के ज्यादा नजदी है तो 300 लिख देगा देखो यह 300 होता है ट्रंक ट्रंक एसा नहीं करता है मनमोजी है वो अपना एक ही काम करता है बस बस 2 को 0 बना जैसे माइनस दो लिखा है तो साथ पर पाँच को जीरो बना देगा अभी मैं एंटर करूंगा तो इसमें 200 ही आएगा मतलब फिर चेंज हो जो नहीं करता है लेकिन राउंड और ट्रंक में फर्क होता है इसमें 200 नहीं 300 आएगा अगर यहीं ट्रंक होता तो यह 200 आजाता ठीक है यहां रखना लोए त वौल के में होने पर क्या दिखाई देता है है ङर्दिखाइद करते हैं मंडे संडे तक यहाँ पे लिख दिया Monday क्या लिख दिया Monday अब इसको पकड़ खीच रहाँ देख कुछ होता है हाँ यार होता तो है Tuesday Wednesday से सब आ गया लिखके मतलब Monday लिख के खीच दो हो जाएगा काम है ना यहाँ पे कोई लिखा है Monday लिखकर यह पहले तो सही है Monday लिखकर वाई राइटिंग मंडे होल्ड दराइट डाउन कॉर्णर एंड ड्रैग इट डाउन अराम से लिखके आ जाएगा ठीक है समपूर एक एकल कॉलम को स्ट करने के लिए हम क्या करेंगे कहां पर क्लिक करेंगे देखो अब दिखाएटाँ आपको जैसे आपको मालोग इस कॉलम को पूरा स्ट करना है तो आप डी पे जो उपर है न डी लिखा है न इचिप क्लिक कर दो देखो पूरा स्लेट हो गया कि नहीं देखो नीचे तक पूरा हो गया अगर आपको row करना हो तो किसी row पे कर दो बस इस पे तो यह क्या है यह heading है row का heading है यह column का heading है column heading पे उपर click कर दो, B पे click कर दो, C पे click कर दो, 2 पे click कर दो 3 पे click कर दो, पूरा select आपका हो जाएगा एक चीज़ दूसरी दिस shift दबा की space बार दबा दो, क्या shift प्लस space बार shift बटन जानते हैं, इस पे साला जानते हैं ओभी दबा तब भी select हो जाएगा, तब यह column select होता है, ठीक है, अगर यही चीज़, मैं alt shift alt नहीं control होगा, देख लो control shift पूरा select हो जाएगा, तब कोई बात नहीं इसका क्या हो जाएगा column heading, heading पे जब आप click करोगे तो पूरा का पूरा select हो जाता है रोच की height को बदलना है तो क्या करेंगे, देखो row क्या है row तो यह है, 4, 5 यही है इसकी height को बदलना है तो क्या करेंगे पता है, तो आप कुछ मत करो यहाँ पे किनारे चले जाना पकड का ऐसे उपर नीचे करो अपने या बदल जाएगा अगर row के height को बदलना है रोखी तो चोड़ाय बदलते हैं तो ऐसे ऐसे कर दो बदल जाएगा ठीक है, एक तरीका बेस्ट तरीका है यह फी तो इसको उत्तर क्या हो जाएगा यह बी नंबर वाला यहाँ को उत्तर दिया भी है बी नंबर इसी ऐसे बतलते हैं इसी से है की नहीं यह तो हाँ सर बिल्कुल तो यह देखो टैल कि में number किस alignment होता है तो देखो, देख लेता है ना दूद को दूद पानी को पानी हो जाएगा यहीं पर क्या करना है जैसे आपने लिखा ए यह तो लिफ्ट है अगर इसमें आपने लिखा पांच पांच देखो राइट हो गया आटोमेटिक और ए लिफ्ट हो गया मतलब alphabet जो होता है लेफ्ट alignment होता है और number आपका राइट alignment होता है पापी किया गया है टेक्स्ट बीना format के साथ पेस्ट करने के लिए एडिट टैप की किस command का प्रियोब करेंगा तो पेस्ट इस्पेसल पेस्ट का मतलब ही होता है कि shortcut की वही होता जो calc में होता है वही writer में होता है टेंसर मतलेना worksheet में राज insert करने के लिए किस tab का देखो जैसे आप पता नहीं होगा जैसे मालो मैंने इसको bold कर दिया 25 बोल्ड हो गया तो और कर दिया इसको copy कर लिया मैंने copy कि अब यहां पर पेस्ट करने आया मैं पेस्टThis है जिसम करना चाहते हो पैसे एकश करना चाहते हो या फिर डेकर ना चाएक लेकिन तो ऐसे करो गो तो यह समसे गया आप लोग पेश्ट इस पेसल से नहीं होता है विश्ट है वी यूज़ इसकी हेल्प से हम क्या बोल रहे है रोज रो आपको अगर इंसर्ट करना है तो किसकी हल्प से करोगें सिम्बल शेयं जाओ इसकीर के क्या है जा Michigan Southern और जैसे और कुछ करना चाहोगे न माल लो आपने यहां पे लिख्या एक यहां पे लिख्या दो और दोनों को स्रेट कर लिए आप पकड़ाय से खींचने लगे जो कोई एक दो तीन चार पांच आ गया सिर्फ एक खींच होगे तो तो भी ऐसे हो जाएगा देखो मतलब मस्त ही ना आइडिया यह भी अब इसको देखो फूटे से बड़े की और डेटा को सौट करने के क्या कहते हैं देखो छोटे से बड़े को सिंपल सी बात हो अशेंडिंग उसको कहते हैं अगर बड़े से छोटे पूछता तो आप डिसें लिखना नहीं पढ़ेंगे निए बहुत देर दे लिखना पड़ता है जैसे इसको क्या होता इन सब कोहटा दूं क्या कि अब साफ जैसे मालों किसी में मैंने पेश्ट कर दिये इसको साइटी सागर आ रहे देखो इसका मतलब क्या हुआ समझ लो कि हम किया बड़ा गर्वन क्या थोड़ा से यह दिखो तम साइटीस क्यों आया सबसे पहले ब्रेकट के अंदर फाइनल करता है यह जैसे प्रोड़क्त लिखा ना पहले प्रोड़क्त मतलब गुड़ा होता है तो पहले पांच और साता गुड़ा करें साथ पच्छे 25 आ जाएगा न उसके बाद सम करें दो को जोड़ देगा 35 में इतना आपका 35 बन जाएगा इतना 35 जो बन गया है तो दो और 35 सम कर देगा सम का मतलब जोड़ना तो संतिसा जाएगा सिंपल सी बात है ऐसे होता है अगर यह उल्टा होता तो एक क्वेश्चन आता है प्रोड़क्त बाहर आजाएगा आपका 37 है ना 35 बन इस पर सिस्ट में डेटा को बिविन भागों में देखना क्या कहलाता है तो उसको कहते हैं फ्रीजिंग पेंड यह क्या है भाई जैसे फ्रीज नहीं करते है आप जैसे फ्रीज करोगे जब ना जैसे माल लो आप्ष्ण का मिलेगा वियू मे तो मैंने अमने क्लिक कर दिया से तो यह देखो दो पार्ट में डिवाइड हो गया ऐसे फ्रीज हो गया यह वाला वन और ए इससे फ्रीज से क्या होता वन वहीं पर रुखा रही जैसे वन में आपने कुछ लिख दिया यह क्या हो रहा है रुख जा अगर वह इसमें मने कुछ लिख दाई से लिखा माल हो ना अभी इसको नीचे करोगे देखो वहीं रुका रहे गई है वन नमबर देख रहे वन नमबर रुका है वहीं जो इसको बोलते हैं फ्रीजिंग पेंस एक्चुवल में जो यह पूछ आज कमतलब करने की शौट कटकी क्या है अभी सच्थ मताया शिप्ट प्लस इस्पेस बार मैं नहीं फिर स्वारी इसका होगा हैं कौलम को मतलब उपर निचे है। अगर मैं कॉंट्रॉल प्लस इसप्र बार दाहा हो, यह पूरा हो जाता है। । अगर मैं होते हो सेलेक्ट हो जाता है। लिख लो west करने की शौट कटकी होते है। उपर जूर और कॉलम सीधे स्पा सी फ़र कॉलम चॉछट और यह देखो, है ना, अभी बता रहा था, मैं confused हो रहा था, लेकिन अभी याद आया, control plus space bar से आपका column select होता है, tip plus space bar से आपका row select होता है, अधिक्तम को हल करने के a1 से a3, इसका simple सा है दोस्तो, a1 से लिखा होता जब न, पहले बाद तो यह आपको बीच में column लगाना होता है, तो किसके लिए test के लिए होता है, अब यह क्या होता है, आप सोचोगे, प्रसर बताओ, देखो, जैसे मैंने लिखा, यहाँ लिख दिया goal, और यहाँ लिख दिया, यान, और यहाँ पर क्या किया मैंने, मैंने लिख दिया बराबर, इसको, फिर लिख दिया and, and कहा गया operator दिये तो इसको लिख दिया मैंने ठीक है अब मैं एंटर कर दिया देखो गोल या लिख क्या गया एंड ओपरेंटर क्या करता है बी फोर और सी फोर को जोड़ दिया लेकिन टेस्ट के रूप में जोड़ा है ना विस सम कर दे तो गलत बताता क्योंकि नंबर को जोड़ता है सम तो अधर हुआ है आधर को परियोक किया जाता है यह समय देखो जो बता रहा हूं सब क्लास में बताया हूं जिसको क्लास लेना हूं ले सकते हैं यह क्या करते हैं किस टेप डेपंपल सी बात इक्डम अभी दिखो व्यूद जब जांगे आप धा शॉटकट की भी जान लो कि है हएक। इसको बोलते हैं без लिखह हुरने हैं ऐसे एक ये आपका धेपर, जैसे एक दो- तीन-चार यहां नममर। लिखा होता है, उच्ख जास लेफ्ट है मां अब पहस्ट होता है शोह हाय से खाई होनी कि छो हुझे, देखने लगेगा कई दो हाँ सार चीक है क्लियर है ना अब आगे देखते हैं वर्तमान ती थी और समय में एंटर करने के लिए कौन से फंक्षन का यूज करते हैं अब यह माल लो तो फार्मूला भी दिख रहा है क्या सबका शो फ्रमूला हटा दो सब लगारे जैसे नाव लिखा नाव अगब ऐसे कर दिया तो यह ऐसे नाव फंक्षन का काम यह होता है करेंट डेट अंट टाइम द है पने बराबर मोड अब दो नमबर लिख दिया आपने कौन सा लॉह जैसे लिग आंपने साथ अब सातेえーि कि हमें दिवाइड कर दो आप है डिवाईड जाना चाहिए देखो कि क्या कर रहा है कन्फूज होगी है क्या है कि यह तो डेट वेट बताने लगा या आगल ही भी यह देखो भी आया तीन मोड साथ और चार से डिवाइड किया है मैंने तो तीन आ रहा है मतलब रिमांडर लाता है मोड फंक्सन सिंपल सी बात है इसका उत्तर क्या हो जाएगा देश फल भाग फल कोशन लाता है कोशन अभी आएगा क्याल कि में कौन साथ कट कुझी सेल के चैन को दाई और बिस्तारित करेगी तो सिंपल सी बात है दोस्तों अगर आपने माल लो चिप्ट दबा के राइट अरो दबाओगे ना तो सेलेक्ट होता चला जाएगा आपका कि प्लस राइट आरो कहां पे है किप्ट प्लस है कि अच्रीट के डेटा को ग्राफीकल तो उसको ग्राफीकल में बना है ना उसको बोलता है चार्ट इस होता है ना अब आगे देखते घ्र इन मेंसे कैल के जूम और व्यू लेयाओट टालोग बॉक्स में इन मेंसे कौन सा जूम फैक्टर अपलग्द नहीं होता है यह वाला इसमें चल जाओ आप जूम और व्यू में मिले गई है जब जाओ गया आप तेहां जूम को आफ्शन मिलता है जूम के चस्ट नीचे आप जूम पर क्लिक कर देना, जब यहां पर क्लिक कर देखो, optimal है, fit bits and height है, fit bits है, 100% है माल लो, optimal है, fit bits and height है, fit bits भी है, fit bits है, optimal है, fit bits and height भी है, selection नहीं था, selection आपका उठता है, clear है, आगे देखो, इस चार्ट में क्यों लेक डेटा स्रेडी को दर्साया जाता है, देखो जब पाई जो होता है, इसको पाई चार्ट, पाई चार्ट असे गोला सा होता है, उसमें ऐसे बने होते हैं, ठीक है, जैसे इसमें दे दिया, इसका एक question और आता है, कि खर्च को कौन दर्साता है, कौन सी स्रीज, तो खर्च को भी पाई चार्ट ही दर्साता है, कौन सा चार्ट अपने इतना आपने प्रियोग कर लिया इतना खाना कहा लिया हम यह सब चीजे लिव को बोले हैंगे जोSet कोई इसको आज बनेघा थे और वह उसको जीसमें डेटा को चार्ड के रूफ में लुप में परशश्च्र niż होता है उसको पलॉट माल हो काई इसको आड़ा, माल लो, ढोस्ते हैं फूरी आप इंसर्ट में गए, क्यार्ट इंसर्ट करताे हैं अब इस चार्ट को इस पर ब modular रहा है यह पूरा अर्या थो थी जाख आए, पूरुम इस को है कि हटिक कैसे भाई कि खड़ गया है कि क्यों कहते हैं प्लॉट एडिया जो इन बीच का होता है बाकी पूरे एडिया को चाट ही रहे कहते हैं चार्ट को क्रेट करने के स्टेंडर टूलबार किस अइकन पिकरें तो इमपल से इंसर चार्ट यह कहाँ मिलेगा यहां पर यह एक इन आटो सम ही जोड़ता है ना किसी भी सेल में वर्तमान दिनांग को प्रविष्ट अच्छा दिनांग अगर एड़ करना है तो क्या करोगे आप बहुत मस्त कुश्चन है कंट्रोल प्लस सेमी कॉलन देखो इंसर्ट में जब जाओगे ना इंसर्ट में तो होता है नहीं इंसर्ट में होना चैए फीक होता डेटा एंसर्ट में तहां रहता है यह यह एट यह टाइम देख लिए करन का का ऑट है के सेमी कॉलन और आपको मालूप मैं आगे देखते हैं दोनों प्रेश्चन में बता दिये मैंने select किये हुए cell को edit करने के लिए F2 दबाते हैं कैसे माल लो आपने यान को edit करना है तो edit में जाओ वे यहाँ पर F2 दिखो अब आते हैं अगले question पर आफिस कैल कि में अंतियम एडिट सेल तक पहुचना है तो control and दबाते हैं और पहले में जाना है तो control home दबाते हैं देखो सिर्फ home द दबाओगा तो क्या होगा सिर्फ home दबाओगा तो यहां से आप यहां पहुंचें मैंने दबाया home हुघ्णar और Ctrl प्रॉस ह्प दबाओगे तो एकदम पहले पहुंच आइंट दबा अगया यह चीज होता है द है इसका उत्तर स्वसे control and होगा, output of calc expression इतना, इसका output क्या होगा, इसका output देखो इसमें क्या होता है ना, 10 और 2 नीचे हो जाएगा, दोनों को गुड़ा कर लो, 10 और 2 को, यह नीचे हो जाएगा, दोनों नीचे हैं ना, 10 दून 20 25-100, आएगा तो 5 ही, आपको करके दिखा दो एक बार, जैसे यहाँ पे लिखा आपने बराबर, तो ठीक है सर, फिल आपने लिखा 100, फिल आपने लगा दिया, फिल आपने लिखा 10, फिल दिवाइट लगा, फिल लगा दिया अपके इतना 5 मैंने बोला, फिल इसमें क याद रखना कई question ऐसे पूछते हैं कैलक में function wizard open करना है तो किसका यूज करेंगे बहुत simple है दोस्तों control f2 यहाँ पे चला जाओ insert में यह देखो function wizard का option आ रहा है control plus f2 comment side करना है the control alt c यह तो उसमें भी होता है writer में भी सब में यह होता है यह क्या कर रहा the combination of the column later in row number of for cell in calc is called उसको बोलते हैं cell reference जैसे a1,ab,b1,c1 होता है उसको क्या बोलता है cell reference समझल हो गया combination कौन सा वैध operator नहीं है तो इसमें से कौन सा वैध operator नहीं है तो इसमें से कौन सा वैध operator नहीं है देखो arithmetic तो बहुत popular है comparative बहुत popular है text भी दिखा दिया मै referential कोई नहीं होता है referential लिख लेना बहुत popular question आता है बरावर यह कौन सा shortcut की में जितना बता रहा हूं सब आता है ठीक करसर को पहले cell में ले जा रहा है मैंने जैस्ट बताया भी control पस हो हूँ कैल कि मैं इस अधिक्तम संख्या किसी cell में एक cell में आप 32,666 character लिख सकते हो किसी एक cell में जैसि इस cell में आप 32,666 character लिख सकते हो टेक्स्ट लिख सकते हो टेक्स्ट है बरावर वेन प्रिंटिंग तैल कि स्पेश शीट वन आप दो फॉलोंग इस नौट ऑप्सन इन ड्रॉपड़न मनौ अप लेयाउट टेव और अप दो प्रिंट डायलोग बॉक्स लेयाउट डायलोग बॉक्स कहां यह है पेज लेयाउट डायलोग बॉक्स देखो लिखा है लेफ्ट टू राइट देन डाउन मतलब बाय से दहीने जाएगा फिर नीचे आजएगा और टॉप टू बॉटम ऊपर से नीचे आएगा फिर दहीने जाएगा है ना टॉप टू बॉटम ऊपर से नीचे आएगा फिर लेफ्ट भी जा सकता है और लेफ्ट टू राइट देन डाउन इन्हें से कौन सा नहीं है ऐसा पूछा और देख लेते हैं भाई इन्हें से कौन सा नहीं है इसमें राइट टु लिफ्ट है कहीं है तो यार देन डाउन नहीं है तो कौण सा नहीं है left to right then down है left to right then top नहीं है नहां गया यह वला नी हो जोगत था Sorry left to right then top उसमें नहीं था देख लो left to to right थो है top नहीं है left to right then down मतलब बाइयं से दाइए आएगा फिर नीचे आ सकता है, top to bottom, उपर से नीचे आएगा, फिर दाहिने जा सकता है, और उपर से नीचे आएगा, तो बाएं भी जा सकता है, लेकिन right to left then down भी हो सकता है, right to left then down, cancel कर देता हूँ, उत्तर हमारा मिल चुका है, उत्तर है, left to right then top नहीं, critical question तो होते ही है, सब पता नहीं कहां कहां दे देते हैं बच्चों परिसान करने के लिए, है कि नहीं, calc में इसको add करने का परडियाम क्या हैगा, लिको जब अभी तो कुछ इसमें दिया नहीं है, कोई value, जब value होता तो कुछ आता ना, इसलिए zero कर देना, ठीक है, जैसे कुछ नहीं तो zero कर देना, क्योंक लेकिन संख्या है, देख लेना, 824 लास्ट में होना चाहिए, और 1073 स्टार्टिंग में, default font सांस होता है, जैसे उसमें series होता है, देखो, इसमें है, क्या ही है, लिवरेशन सांस है, ठीक है, क्या है, क्या लिखा है भाई, induced, activated cell on the limit, अच्छा, सक्रिसल द्वारा प्रेडिस सीमा पूछ रहा है, तो देखो, जब आप सक्रिसल का मतलब होता है, active cell, जैसे जिस पे आप प्लिक करोगे, इसे, क्लिक किया, इस पे क्या थोड़ा सा मोटा सा बणिया सा और बन जाता है, ज बन जाए एक deep wide water, आपको गहरी चौड़ी सीमा बन जाती है, ती number करना है, ठीक है, अगर हम row 2, row 4 को स्रड करके delete करते हैं, तो क्या होगा, अच्छा, तो row 2 और row 4, एक बात याद रखना, माल लो, आपने क्या क्या, row 2 स्रड कर लिया, तो shift दबा दो, control दबा के करोगा, कोई tension नहीं है, control दबा delete हो जाएगा, अब right click करके delete कर,ATE हो जाएगा, आराम से, देखूइए, delete आराम से हो जाएगा, tension नहीं है, इसलिए मालोकारी इखार काम आपको, delete कर दिया हो गया, तो अब गायब हो गया, delete हो जाएगा, आपको क्या कहना है, delete हो जाएगा राम से, रो दो और चार डिलेट होगी, बिल्कुल हो जाएगी, टेंसन नहीं है, सिर्फ दो और चार डिलेट होगी, हाँ सिर्फ दो चार ही डिलेट होगी भाई, तरह तरह को उत्ता लिखा क्या है, तो बी नमबर करना ठीक है, लिए कि दो से दो से नहीं सिर्फ दो डिलेट हो जाएगी आपको बी नंबर पर एंसर कर देना आसानी से कि कह रहा है कि 256 डिवाइड बाई मिनिमूम 508 मिनिमूम का मतलब होता है इन में से जो मिनिमूम होगा उससे 256 को डिवाइड करेगी जैसे भी दिखा दूँ आपको घ्या थोड़ा से इसको कौपी कोगे आप जब यहाँ पर जब जाओगे आप दोस्तों किसी में पेस्ट कर दो देखो डिव इतना आ जाएगा है यह क्यों आया क्योंकि जब किसी संख्या को 0 से डिवाइड करोगे न तो यही आता है कुछ भी मतलिखो आप अगर जैसे अभी आपने लिखा यहाँ पर बराबर 5 डिवाइ करने पितना आता है और मिनिमम का मतलब जो सबसे छोटी होगी उससे डिवाइड करेगा भाई तो ओड कटकी को पियोग सेल को इंसर्ट इंसर्ट करनायाथ कंट्रोल प्लस और डिलेट करनायाथ कंट्रोल प्लस माइनस करेंगे which option used to restrict the scrolling of row and column तो freeze अगर कर दिये आप तो भी दिखाया मैंने scroll नहीं हो रहा था है ना प्रीच कर रहे हैं, रो की संख्या, रो की संख्या होती ही 1048576, ये वाला जो B नंबर पर दिखाओं आप हो, अगर मैं, आप अगर यहां कंट्रोल दबाके, नीचे वाली ऐरो दबा दोके, कौन सी ऐरो, नीचे वाली ऐरो, देखो नीचे आ जाएगा सबसे, कंट्रोल दबा के राइट आपर दबाओं तो दाहिन वड चला जाएगा, देखो, 1048576 लिखके आ रहा है, क्लियर हितना, फिर कंट्रोल दबाके ऊपर वाला एरो दबाओं पहुँचाओंगे, कंट्रोल दबाके राइट दबाओं तो देखो, कंट्रोल दबाके मैंने राइट दबाया, तो लास्ट सेल पे हम पहुच गए, मतलब लास्ट कॉलम पे तो लास्ट कॉलम का एड्रस पूछे कभी तो XFD, कितनी कॉलम होती ही, कुल पूछे तो 1024, एक से 1000, 24 नहीं यार, 16000 कुछ हो गया अभी तो, देखो, XFD, मैंने सर्च किया, नमबर में तो 16384 आ जाएगा, यह तो इतना हो गया, अभी प्रजेंट में अभी देखो बताऊंगो, कॉइस्टन हो सकता है, अगर यह काउंट करना है इसको, एक दो तीन प्लस A1 से लेके A3 लिख दिया इसमें, तो क्या आएगा इसा पूछ रहा है, तो क्या आएगा आपके नजर में, भाई, एक दो तीन क तो काउंट कर लेगा, बस तीन ही आएगा, क्यों कि A1 से A3 की बीच में कुछ है भी तो नहीं, तो पता नहीं क्या है, भी question दे दिया एक्जाम में, हमको तो पता नहीं A1 और A3 की बीच में क्या है, बसे काउंट का मतलब नंबर को सिर्फ काउंट करता है यह, जैसे, यह जो हमने ओ किया है क्या बोलते हैं फ्रीज कर रखा है ना फ्रीज हमने हटा दिया अगर हट गया देखो जैसे मैंने कुछ लिखा यहां तीन चार पाँच फिर लिखा ए भी ए अब इन सबको अगर काउंट करना हमें काउंट लिखा दे लिखने के बाद मैंने पूरा स्रेट का लिए यहां से लेकर यहां तक हो कॉंट तीन ही आएगा क्यांकि नंबर को काउंट लिखे दो गया आप अधार यहीं अमकर आउगे सब को पाउंट आई को च्छे इक का मतलब alphabet भी count कर लेगा हो, clear है ना, फिर हार इसका उत्तर टीनी होगा आपका, चलो, कैल कि मैं कॉलम की संख्या देखो माने लिख दिया है, इसमें before 1024 था और अभी केतना हो गया, 16384, 1024 का जो address होता है, वो A, M, और J होता है, तब ही देखो यहाँ पर जो XFD मैंने लिखा था, उसका आया 16384, अगर मैं यहाँ पर AMG लिख दो तो AMG नमबर इन कैल्क में, तो 1024 होगा, है ना, यह हो जाएगा, 1024, अब समझ के AMG का मतलब, इस पर C तो एक से दाई और ले जाता है, या कुझी, दाई और, तो दाई और वाइट टैब भी दबाओ भी तो भी चला जाएगा, और राइट एरो दबाओ भी तो भी चला जाएगा, जैसे, अभी मानलो आप यहाँ में हो, आपको दाएं जाना है, टैब दबाओ, तो भी दाएं जा रहा हूं मैं, और राइट एरो दबाओ तो भी बखा जाता हूं आपको ऐसे इसको कॉपी कर लो ना कोशन साथ से भाग देगा बस उससे सिर्फ इतरने से मतलब है कि उससे से भाग देगा बाकी उससे कूछ मतलब इस इस पर मैंने पेश्ट किया तो को 72 आ गया बहत्तर क्यों हो आए क्योंकि साथ से जब डिवैड करोगे सा का 3749 एक 19 कीसे साथ tomar बस बहत्तर आजाएगा इसका उत्तर हो जाएगा कि एंत्ती जीन का मतलब होता है सिर्फ भाग फ़ल से मतलब रिमांडर से मतलब और रिमांडर का मतलब क्या होता है मोड होता है वी जैश्ट मैं नहीं बताया आगे देखो, कैल कि मैं इस पर शीट में A1, A2, A3, A4 के सेलों की समागरी को कॉपी किया जाता और पेच्ट टांस्पोज आओ देख लेते हैं, पेच्ट टांस्पोज का क्या मतलब होता है, यह समझे, पहले इन सब को एक बार फिर से साफ कर दूँ मैं, साफ कर दिया, अब जैसे क बस, इसको मैंने पूरा सेलेट किया, सेलेट करके मैंने कॉपी भी कर लिया, अब यहाँ पे आगया मैं, कहन commit का यह है, देखो यह transpose, जैसे क्लिक करोंगा देखो यह ulta हो जाएगा, PhD C D E तो पेश्ट टांस्पोर्स का मतलब उल्टा हो जाए अब यह क्या कहना चाहता है एवन एटू एट्री एफोर क्या बन गया और कहां पर पेश्ट करने के बोला है तिल बीवन में चिपकाया गया बीवन में तो यह क्या बन गया यह बीवन है यह इफोल बिला कि उल्टा हो जाएगा देखो मैंने उल्टा कर दिया क्या कि एवन एटू एट्री वेव था तो मैंने यह हाँ एफाइब तक था एफोर तक मालो था जो एफोर तक था तो उसको बीवन में जब चिपकाया गया तो क्या बन गया हो तो आप कहो बिस्तार यह बन यह बला फिर्टब gases यह बला फिर्ट बान देखो तो यह बीवन है कह्तोर सार यहां पर देखो यह already एड्रस है ग्राफ नहीं होगा ठीक है गयल कि में A से लेके D का मतलब क्या होता है तो A से लेकर D का मतलब बार बार बता रहा हूं कि कॉमा लगता है तो A और B या A और D अगर यह लगता है तो पूरा उसकी बीच का पूरा माना जाएगा देखो sum of beat 14 to B19 and product B8 कह रहा है कि B4 से लेके 14 से लेके B19 तक का जोड और गुड़ा करना है B8 से इसमें क्या करोगे अंदर sum होगा कि बाहर sum होगा इसमें अंदर sum होगे दोस्तों पहली बात तो याद रखना आपको क्योंकि इनका जोड इनका जोड जब कर लोगे इसके अंदर बिठाना पढ़ेगा तो sum B14 से लेके B19 तक रहेगा यह इतना तो सही लिखा है इसमें है ना लेकिन पहला ही सही हो जाएगा पूछो कैसे पहला सही हुगा पहले सही हो गया अब आपको होगे सर पहला और दूसरा तो सेम सेम लग रहा है मालों प्रोड़क्ट यह तो दोनों गलत हो गए C और D तो आपने पहला क्योंकि क्योंकि इसमें देखो एक ब्रेकट कम लगाया है इसमें देखो एक ब्रेकट फूरा लगाया है यहां पर एक खुला और यहां पर एक खुला यहां पर दो बंद करना पड़ेगा कि नहीं कि तो हां सब्सक्राइब करते हैं तो फिल डाउन कमांड के लिए कौन सी चौर्ट कट कुझी यूज करते हैं तो फिल डाउन कमांड के लिए कंट्रोल डी उच करते हैं फिल डाउन क यह वाला बड़ा पूसता है यह राइटर में भी बड़ा पूसता है और मैंने राइटर में अभी ज़स्ट आपको बताया था पूरा राइटर वाली क्लास मतलब जब क्वेश्चन करा रहा था तो ड्रॉफडा अन मनêu में क्या होता है वही इसमें भी होता है जो राइटर में होता है अठाईस के बाद सीधान बड़ा चबड़ा शच्भिसक बात मालों 8 गेंज यह वाली सातर है अब देखो खुदी समझ जाओगे 28 के बाद सीधा 32 आजाता है इसमें सिर्फ 28 ही होता है ना तो 30 ना तो 39 ना तो 31 कुछ होता है नहीं होता है चलो आगे बढ़ो क्या रहा है कि कैल्क में ब्लट सुगर नाम से परमातिक नाम इसे मां आउसत क्या होगा तो आउसत का होता है बराबर एवरेज ब्लट सुगर लगा तो बस यह जो भी ब्लट सुगर होगा जिसका विश्चा भी आवरेज आवरेज का फरमूला यही होता है पूरा पूरा आवरेज मतलब लिख के होना चाहिए कैलक में फरमूला को कहते हैं कि फिल एवन की समागरी को एक दसामला अस्थान पर करें उसको राउंड कहा जाता है एक दसामला मतलो देखो यह देखो राउंड दो तरहीं किस दोस्तों यूज होता है कैसे एक तो अगर आप माइनस लगा देते हो जैसे अभी देखा था आपने मालो यहां पर कर दूँ मैं बरावर लिख दिया समझ लो यह भी बहुत अच्छे चीज़ है परावर कर दिया राउंड यहां लिख्या मैंने 175 अक्वामा लगा के दो लिख दिया अब यह दो आपका माइनस दो लिखना है अगर दो लिख दो कुछ नहीं होगा देखो यह 175 के पुरा वही आ गया है ठीक है अगर माइनस दो लिखते हो इसका मतलब क्या होता है पता है दो जीरो बना देता है लिकिन अगर प्लस में लिखते हो तो कुछ नहीं होता प्लस का मतलब होता है जैसे मालों एक सो पचात्तर न लिख्या आपने लिखा 1.75 है ना 1.75 लिख्या तो कोई फरक नहीं पड़ा क्यों क्योंकि 2 का मतलब होता है दसमलों के बाद 2 संख्या होनी चाहिए अगर एक लिख दो गए तो इसका मतलब बताद दसमलों के बाद एक संख्या होनी चाहिए तो 1.7 ही होना चाहिए बस 1.8 हो गया मतलब बढ़ जाता है यह इसमें देखता है ना कि किसके साइड भार ही है उससे साइड करता ही तो 1.8 और 1.7 में पहुन ज्यादा माइन यह वाला उत्तर हो जागा पर राउंड एवन एक प्लस लगता है तो मतलब की पॉइंट की बात कर रहा है यह माइनिस लगा देते हो मतलब जीरो बना देगा हो दोनों बात पता होना चाहिए कहल कि मैं सेल को हटाते समय क्या उतलब नहीं होता है अभी था तो यार य यह सल हमको हटाना है यह चीट में चला जाओ डिलेट शेल करो विजब अब लेफ्ट रूंग शेल मतलब स्क शीप लेफ्ट और बाएं होता है बस तो आप और लेफ्ट डाउन नहीं होता है डाउन किस में होता है डाउन होता है जब जोडते हो आप तो ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं कि взять फूर्ओं पникомि होता है जाएं दाएं बाएं में लेफ्ट राइड होता है तो आम अवारत लाइंकर लेफ्ट वाण्मेंट होगा आज और राइड होगा और वर्टीकल कुछे तो ऊपर नीची वर्टीकल में इन top alignment होगा और सेंटर होगा और बॉटम भी होगा तो वर्टिकल में तो बॉटम टॉफ होता है इसमें बॉटम नहीं होगा क्यों कि यह होरीजेंटल पूछ रहा है होरीजेंटल में राइट जस्टिफाइए लेफ यह सब होता है कि कॉलम के लिए निवंतम चौड़ाएं तो कॉलम में ना आप निवंतम चौड़ाएं 0.1 जितना का जीरो भी कर सकते हो इसमें 0 नहीं करना आपको ऑफसान जीरो है नहीं वैसे जीरो करने का मतलब हाइट हो जाएगा फिर दिखेगा भी नहीं क्या मतलब है इसलिए 0.1 करोंगे तो कम से कम बचा तो रहेगा की नहीं सीथ आप अपने लीबर ऑफिस कया स्टीट में हिएफिड याप जाता है यह अफ शिपत सब्सर क्या होगा अभी अगी जेश्ट अब नहीं बताया कि दिस्ति तुद फ्सर लाळ जाते हैं तो पूरा का पूरा रोग चनय को से रो जिस भी रो में आप रहोगे जैसे दी थ्री कह रहा है दी तो यह है माल लो थ्री यह है इसमें कर दबाओगे तो क्या होगा पूरा का पूरा आपका थर्ड नमबर वाला row select हो जाए तो थर्ड row will be selected आपको उतर क्या हो जाएगा थर्ड row will be selected आगे बढ़ते हैं भाई यह इस पर sheet में split command आपको sheet को कई पेन में विभाज़त करनी का नुमती देती है तो बिलकुल जाई content and move sell content यहीं लिए मतलब drag and drop का मतलब ही होता है कहीं से उठाग कहीं और रखवा दो आप copy और move या फिर cut and paste से कहते हैं यह उससी तरह से होता ही है फर्मूला इसका मान क्या है इसको आपको दिखाना पड़ेगा वैसे बहुत इजी है यह देखो फेले आपको समझा दूँ इसमें क्या होता है 16 गुड़े 2 करेगा कितना हो जाएगा 32 हो जाएगा 32 माइनस 32 जीरो हो जाएगा नहीं रहना है ले नहीं जाएगो समझ जाओ आपको दिया है simple एक्दम 12 गुड़ा करोगे 32 माइनस 32 जीरो हो जाएगा 0 25 से डिवाट करो तो क्या आएगा कि कुछ नहीं आएगा मतलब यहीं आजाएगा अब देखो निम्लिक मेंसे कौन सा चार्ट बिजाड में उपलब्द पाई चार्ट का प्रकार नहीं है अच्छा जलो देख लेते हैं फोड़ा से कसी बहाने आप इंसर्ट में जाओ चार्ट में जाओ और चार्ट में जब ओक वों कॉहां तो कौण सा चार्ट पूश हाता पाई इशनाँ भाई चार्ट में चले जाना व्यहाँ पर ढ़ीं देखो गया इस पे ले जाओ इस पे पहले जो normal है जो ठीक है normal है और यहां क्या है exploded pie chart है जो भाँ ठीक है exploded pie chart है doughnut है जो भाँ सर ठीक है और exploded doughnut मतलब normal exploded doughnut exploded doughnut दोनों mix कर दिए बस चलो डोनर था normal था exploded था इस पेरिफेलिकल कोई था नहीं यही आपका answer हो जाए क्लियर है क्यल्क में filter के लिए कौन सा विकल्प हम चुनते हैं तो short and filter का option कहां मिलेगा यह data में मिलना चाहिए यह दिखो short मिल गया short ascending short descending more filter है ना बहुत सारा सब कुछ कहां मिलता है तब आपको मिल रहा है data में data shell के बगल होता है एक चीज और question दोस्तों पूछता है इसमें क्याल के में कुल कितना मेनू होते हैं एक मेनू दो मेनू तीन मेनू चार मेनू पांच छे साथ आठ नौ और दस ग्यारा मेनू कैल के में होते हैं और ग्यारा मेनू ही आपको राइटर में भी मिलेंगे एक मेनु दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आट, नौ, दस, घ्यारा लेकिन इंप्रस में आपको एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नौ, दस मेनु ही मिलते हैं आपको ये भी मालoph होने चैनल आगे पढ़ते हैं करेल के स्वेस्ट में कोशिकाओ A1 B1 C1 D1 की समागिर करमसा एक दो तीन चार है माल लो फिर उसके बाद कराए A1 में समागिर क्या होगी यदि आप कॉलम C को छिपाते हैं और जोड़ देते हैं देखो छिपाने से कुछ होता नहीं दिखा देता हूँ आपको पर इस सब मारो एक बार फिर साफ कर देता हूँ पिसी में हो A1 B1 छोड़ो एक है दो है तीन है चार है पांच है तो पांचार नो तीन बारा दो 14 एक 15 कुल 15 आएगा तो जैसे माल लो मैंने यहां पर बराबर किया sum किया sum करने के बाद मैंने क्या किया इन सब को thread करके जोड दिया तो पंदर ही आया कहे दो हाँ सब पंदर ही आया अब मैंने क्या किया इसमें 3 को hide कर दूँ hide कहां से होगा teach में hide हो touch आए still hide का option कहीं दिख रहे still hide insert row still column hide का option कहां गया यार format में होगा हाँ format में होगा cell hide कर दो मैं किसको hide कर दिया 3 hide हो गया format में मिलता ध्यां रखना आप लोग गलती मत करना बूलना महीं आप लोग को question भी पूछ सकता है ना हम इतना बढ़ाते पढ़ाते दिमागी दादर को में जाता है याद रखना आपको format में हाइड और वह मिलता है देखो आप 3 दिख रहा है, इसमें नहीं दिख रहा है हम फिरसे भी लगा दो आप formula A1 से लेके A5 तक जोडे गई है तो अभी 15 आ रहा है कि नहीं तीन को भी जोड़ रहाए कि नहीं जोड़ रहा है क्या हां सरु जोड रहा है सब भी आया के दो हाँ सा रात हो रहा है यह चीज आप धियान रखना तो जोड़ेगा वह जोड़ दिनको चार तिन साथ दो नौएक दस दस आएगा कि अब इसको देखो कि एवन में 85 है एटू में 86 है एथी में एल है एफ़ोर में एम है एफाइब में एन है अगर काउंट ए लग गया तो मैंने अभी जश्ट बताया था काउंट ए लगता है तो सब को जोड़ देता है तो सब को जोड़ देगा एवन एक दो तीन चार पांच पांच आएगा सब को जोड़ देगा नो किसी संख्या को जीरो से भी भाज़ित करेंगे तो बार बार वह बढ़ जाएगा। अए दुह सार बढ़ जाएगा। फ्लस आप एक तरीका भी ऐसमद नी मुताल अल्ट दबाक है अब रायट इयरो दा देना तो फिक है जब हम right arrow दबाते हैं राइट आरो का मतलब है राइट आरो जो होता रीट अठी नहीं होती है तो राइट दपाऊगे तो बढ़ेगी लेफ दबागा तो घटीगी ठीक है अब इसका क्या हो जाएगा बढ़ाने की पूछ रहा है तो राइट अरो अगर लेफ घटाने की पूछ तो लेफ आरो प्रोडक्ट इतना इतना अब सम बीच में देदी है सम बीच में 7 5 12 हो जाएगी 12 दून 24 हुद उत्तर क्या जाएगा सिंपल है की नहीं ऐसे कैख आया था उपर प्रोडक्ट का अंदर प्रोडक्ट था पहले हम गुढ़ा करते अब इसमें पहले जोड रहें इसल की डिफॉल्ट हाइट कितनी होती है आओ यहां पर आजाओ फॉर्मट में चला जाओ यही भी मिलती हाइट वेट सब्सक्राइब हाइट पर जब करोगे ना बड़ा करेता हूं डिफॉल्ट हाइट होती है इसल कि मैक्सिमम कितनी दोस्तों तो maximum कर दिया 110 महलो 110 कर दिया ओक कर दिया तो बढ़ तो गई बहुत ज्यादा यह इतनी बढ़ गई फिर इस जब फॉरमेट में जाओगे जब फिर से रो हाइट चेक करोगे देखें यहाँ पर सौ लिखके रहे 110 नहीं दिखा तो ही आ गया पूछे हो क्यों सव आ गया है क्योंक है 100 से जारा हो नहीं हो सकती अब मिनिममम आप से पूछें तो कितना कर सकते हो आप मिनिममम जीरो ही तरह सकते रोस्तों प्रतिर को के अब सोजरों को फिरों हो गया निवों पहले आपकर है बढ望 पांट मलों पहले आपने हाइड कर दिया था ता कि क्युंकि हाई हो गया इसे कि ए आपने यह जया आ आपनी यह जाना अच्छा एक चीज़ और इसी तुरूंट इसी लगे हाँ देखने चाहरा अब कॉलम का पूछे बिट्स तो बाइडिफॉल्ट होते हैं टू पॉइंट टू तो पॉइंट टू सिक्स होता है तो टो पॉइंट टू सिक्स भाइडिफॉल्ट इसकी बिट्स होती है बाकी चॉड ओम मैक्सिमम इसमें भी 100 होगा मिनिमम माल लो सिसमें भी 0 भी कर सकते हो थोड़ा बढ़ा के करो दो ठीप यह आप क्या हो गया रो का हाइट इधर सेकेंड नमबर पर टू पॉइंट टूसिस जो लिखाय हो क्योड़ाई लिखी सीलिंग माइनस में आगया तो क्या करो गया आप एक चीज और आपको एकसल खोल देता हूँ इसको बताने के लिए थोड़ा सा आपको एक चीज बताओं मैं इसको अगर दोस्तों सीलिंग का मतलब आपको मैंने समझा दिया था पहले ही सीलिंग का मतलब होता है कि साथ का डिविजिबल तो होना चाहिए लेकिन बड़ा वाला यह नेगेटिभ नमबर है नेगेटिव नमबर में जो चूटा होता वो बड़ा होता चूटा होता है तो अगर यही पॉजिटिव होता दिखाता हूँ आपको जैसे इसमें गये आप यहां पर पेस्ट कर दिया मैंने। एरा रहा है! क्यों? क्योंकि माइनस है ना, शॉमझ नहीं पा रहा है। वाओ बड़ा कर भी सच्छ। इसमें क्या है न माइनस समझ नहीं पा रहा है। अगर यही माइनस हटा दो गया आप तो शाथ से जब डिवाइड करोगे। क्या आएगा से चाहरा सत्य क्यान पर होता है चाहड़ोजस अतंद Опनों बड़ा हाला से के मैंने कापी कर लिए माय अगत लोक एक सलों निया छलता हूँ एक सल्द बढ़ा क्याइए te यहां माइनस लगा दिया है कि इसमें गलत बता रहा है यार यह पागल है यह भी कि उसमें मेरे नए वाले में जो इन पुराना सिस्टम है ना मेरा नए वाला जो है न उसमें ऐसा नहीं है कोई बात नहीं उत्तर आपको क्या करना है समझ लो उत्तर आपको नन वन नहीं करना है उत्तर गर इसे चारो देता है न तो आपको कोई उत्तर स्लेक्ट कर लेना क्या सीलिंग में 13 सत्य क्यान भी होता है इसको करना आपको क्योंकि माइनस में कम वाला ले गए ठीक है मैंने कर उसमें आप बता देता है है इसलिए आपको यही करना हो इसका मान क्या होगा कि कि इतना ऊपर है कि इतना नीचे लेकिन देकिन लेकिन प्रेकट नहीं लगा है इसको कॉपी कट दिखाता हूं इसमें सिर्फ चार को नीचे मानेगे बस यह बाकी किसी को नहीं देखो मलक चार को नीचे मानता है तो गुड़े बीच कितना 200 200 में 8 से गुड़ा करोगे तो 1600 में 400 400 उत्तर आगया 400 आपका देख लेता हूं यह कितना बताता है 411 देख रहे हो क्यों 400 आया पता ही है किलियर होना चाहिए आपको 400 इसलिए दे दिये दोस्तों कि यह इसमें 4 को ही नीचे मान रहा है बाकी सब को उपर मान रहा है हो मतलब 8 कूपर बॉर्ड मॉस नहीं हम जानते हो ना पहले मालों डिवाइडी कर दो चार पंचे बीस बीस पर पांच हो गया यह बीस खतम पांच तस पचे पचास पचास अठ्थे चार्सों कि जाओ कि कैल्क में कौन सा विकल्फ फ्रीज सल के तहत एक बैद विकल्फ है देख लेते हैं अगा इस ब्यू में मिलेगा आपको प्रीज सेल आप्शन तो फ्रीज फर्ष्ट कॉलॉं फ्रीज फर्ष्ट रो यह तो मिलता है बाकी कुछ मिलता है नहीं इस पर क्लिक कर कि अगा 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 फरीज कर देता हूं वरario में गया होड़ी हर एक बार फर्रीज रदा तो इस बागलपंती करता ही है तो फ्रीज मैंने इसमें फ्रीज क्या-क्या option था वैपर स्थ कॉलम repent जो जहीं ही था और फिरव पलब मालों यहां पर होता ही कि तक कर आई क्या कौन सा है बैस औरफ नहीं बोल रहा है यारे कंठे़ कर द जाए है बैदा और क्षी तुलन यह तो गोन क्यों करते हैं तो फिल्टर को पियोग किया जाता है दोस्तों, C specific data जो D number पर नहीं दिखा है, इसके लिए ही करते हैं, 100 question समाप्त हो चुका है, और calc भी आपका यहीं पर समाप्त होता है, आप आगे बढ़ते हैं, इंप्रेस की तरफ, अब आच उका है हमारा chapter number 5, presentation, Libra Office, इंप्रेस, यह भी बहुत important है, इसका weightage, 20 number का है, मतलब 20 question, आपके exam में आने की पूरी संभावना है, कम जादा होता रहता थोड़ा उपर नीचे, अलग बात है, मतलब बहुत खास है, और PDF में आपको जैसे 100 question इसमें में भी बताऊंगा मैं आपको, लेकिन PDF में आपको इससे ज़्यादा मिलेंगे, ठीक है, बाइस सुरू करते हैं, और लाइक सब लोग दबा के कर देना, याद रखना यह बात, जो लोग यूट्यूब पर देख रहे हो ना, लाइक दबा के ज़्यादा होनी चाहिए, ऐसे फिर और ग्लाशेस आपको भबशनी में मिलते हो हैं, रिट इंकिक है, इंप्रेस किस तरह का प्रगराम है, हिंपल सा है, यह क्या है, इंक तरह का प्रिजेंटेशन प्रग्रम है, सब जांते हो बच्चा बच्चा इस पर शीट कयलक में आता है, वर्ट प्रोसेंग राइट प्रते एक पीज को क्या कहलाता है इसको स्लाइड कहा जाता है स्लाइड कहा जाता है स्लाइड कहा जाता है किसी प्रजेंटेशन की स्लाइडों को प्रिंट करने पर क्या कहा जाता है उसको तो उसको हैंड आउड कहते हैं हेंड आउट का मतलब होता है जो प्रिंट आउट हैंड मतलब हाथ आउट मतलब हाथ हो में बाहर हो गया तो हाथ मतलब होगा जो प्रिंट आउट होगा इंप्रेस्ट डिफॉल्ट फाइल एक्स्टेंसन देखो भाई जैसे जब इंप्रेस है यह जैसे इसको सेब जब करोग यहां देखो ODP लिख किया जाता है आटोमेटिक लिए फाइल एक्स्टेंस हान है बागी अंटाइटल थ्री लिखा है वन आपको क्वेश्चन पूछें इंप्रेस में किस नाम से होता है तो अंटाइटल वन करना थ्री इसलिए आता है यहां पर आ रहा है क्योंकि मैंने इसका फाइल खर्शन संवता है ODP का मतलब होता है ओपेंड डाकूमेंट को प्रजेंटेशन ओडीटी ओपन डाकूमेंट टेस्ट जो कहीं राइटर का है ODS ओपन डाकूमेंट इस पर सीच्टों की केल का है PPTS पावर पॉइंट का होता है याद रखना नीचे वाला पावर पॉइंट का है PPTX कि स्लाइड की कंटेंट को प्रजेंटरेशन की प्रती एक स्लाइड में सामिल किया जाते हैं तो इसको कहते हैं मास्टर स्लाइड एक बार आप थोड़ा दिखा रहेता हूं इसे मैं पढ़ाया सब हूँ ज्यादा डिटेल से पढ़ना है तो आप लोग कि इसमें इसमें लिए रशाज स्टियान अब कि एक है कि कि इसमें कि इसमें लिए दो सी ची और ओ लेवल कि एड़ी कि अश्रा लिख दिया अब आते हैं हम लोग विउ में देख हो गया बड़ा कर देना थोड़ा से स्वारी ड्यू में आके master slide क्लिक कर दो अब यहाँ पे जैसे यह title हमने title लिखा है तीनों में title कैसे था अब इसको thread कर लिया अब यहाँ से इसको format कर दो इसे bold कर दो, italic कर दिया underline भी कर दिया, color में red कर दो background मन कर दो, देखा आपने यह सब कर दिया ना मैंने दूसरा देखो इसमें भी हो गया, sub में हो गया वही एकदम, देखो sum में हो गया, मतलब एक में आप किया, sub में हो गया, तो इसको master view, master slide यह फिर slide master को कहते हैं, ठीक है यार रखना, चलो, presentation में slide त्यार करने की out line को क्या कहते हैं start इसको slide layout कहते हैं, जैसे आपने कुछ तयार किया है, किस तरह से जो दीख रहा है नो उसको slide layout कह रहेते हैं, simple सी बात इक slide show के दवरान, slide के बिभिन तत्नों का slide तथा sound के साथ प्रकट होना कहलाता है appearance of different elements of slide with style and sound during slide show is or animation effect, animation effect क्या होता है जैसे ना, आद दिखा लिता हूँ आपको, इधर right side में देखो, सब दिखता है, यह slide transition मालों यह animation effect, animation effect में क्या होता है जैसे आपने select करो कि कुछ तभाएगा, जैसे यहां प्रकर दिया, यहां से भी आप जोड सकते हो, खेर, उसके बाद यहां आइड करोगे ना, तो आइड होगा देखो यह, animation effect में sound भी जोड सकते हो, आप नीचे देखो यहां पर दिखाई नहीं दे रहा है, थोड़ा सा play करके है, देखो यह, मतलब इसमें आप चाहो तो कुछ भी add कर सकते हो, बहुत कुछ, category में, इसको कहते हैं, animation effect के नाम से जाना जाता ही है, खाला कि मैं इसको हटा देता हूँ, animation effect हट गया है, नहीं लगा हुआ है, इसको मैं कर दिया, remove, इसमें animation effect में कई चाहरी चीज़े हम add कर सकते हैं, मतलब sound से लेके बहुत कुछ, उसको animation effect कर देख, presentation के बाएं भाग को क्या कहते हैं, बाएं, left, उसको कहते है, slide pane, क्या कहते है, slide pane, इसका मतलब क्या होता है, slide pane का थोड़ा स्कता हूँ, यह left side जो दिखता है, यह slide, thumbnail समझ लेक तरह का, इसको slide pane का जाता है, thumbnail भी कभी कभी कह देते हैं, इसको slide pane, जितनी slide आप रखे हैं, यहां पर left side में दिखाई देगा आपको, इसको हटाया भी जा सकता है, ऐसा नहीं के नहीं हटा सकते, view में देखोगो slide pane का option होगा, यह, इसको click कर भी हट जाएगा, फिर जाके view में slide pane पर click कर दोगे न, फिर आ जाएगा, उस देख रहे हो कितना होता है, जानना चाहोगे, आपको दिखा जातना थोड़ा सा, फोड़ा छोटा करके, भाग गया, एक मिनट, देखो यहां सेम जमिसको मनें एक किया, और इसको ठाक हींच की धर्किना लिया है, 3000 होता है ज्याद रखना, देखो 3000% maximum इसका होता है, minimum देखोगे तो 5%, द उल्टा मतलब, maximum 3000% होता है, minimum 5% होता है, पता होना चाहिए, और Calc में, Calc मैंने बताया था कि नहीं आपको, Calc के बारे में भी आपको मालूम होना चाहिए, कितना होता है, एक मिनिट, यह यार, पोड़ा छोटा का, तभी दिखाई जाता है, नहीं, दिखाई नहीं, देखो, Calc बताया था था मैं वैसे, आपको 400% होता है, यह देखो, और minimum 20%, 20% minimum राइटर का भी होता है, Calc का भी होता है, लिकिन राइटर के जो maximum होता है, 6 सब होता है, और Calc का maximum 400 होता है, लिकिन सबसे अलग होता है इसका, पावर पॉइंट, मतलब Impress का, 3,000 और 5%, मेनू बार का प्रथम टैब, फाइल होता है, सब में फाइल ही होता है, यह आद रखना, नहीं सोचवाब, हर चीज में पहला फाइल होगा, Impress Presentation के Sidebar में कितने सेक्षन होते हैं, तो साथ सेक्षन होते हैं, देखो, यह क्या है, यह देखो, इधर दिखाएगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, एक एक एक्ष्टर दे देते हैं, Master Slide के नाम से, अब आड़ कर दिया, पहले साथ ही होता था तो, साथ, आठ तो ही नहीं, आप्शन में, आठ तो ही नहीं, है न, साथ ही है, साथ ही करना आप, पहले साथ होता ही था, अभी आठ के पढ़ा दी है, Presentation File को खोलने के लिए किस टैव का प्रियोग किया जाता है, यह लो, तो File से ही सब कुछ खोलते हैं हम लोग, यहाँ पे File से जाके Open कर सकते हो, New भी बना सकते हो, है न, चलो, Presentation में पहली स्लाइड को टाइटल स्लाइड कहा जाता है, कौनसी स्लाइड, टाइ Scheme के Format को क्या कहते हैं, तो इसको Template कहते हैं, जो पहले से नहीं बना बनाया होता बहुत सारा, तो Template ही किसी में भी हो सकता है, Writer में भी हो सकता है, Kell के में भी और Presentation में, कीनों में टेंसन नहीं लेना है, Text को Copy करने के Command किस टैब में उपलब्द होती है, Edit में तो Sub में होता ह है, नई स्लाइड को Insert करने के लिए, तो New Slide, है कि नहीं, अब देखो नई स्लाइड अगर आपको Add करनी है, तो कहां कहां से आप कर सकते हैं, यह भी समझ लो, पहली बात तो आपको Slide में चला जाना है, New Slide यहां मिल जाएगा, Ctrl M, इसका shortcut की होता है, Ctrl M, यहीं पर Duplicate Slide भी मिलत जाएगा Option, तो इधर भी हो सकता है, और वहां भी हो सकता है, यहां पर Slide का Changes यहां पर किया जाता है, वैसे, तरीकों से आप Slide को Add कर सकते हो, अब ज़्यादा details और सीखना है, ज़्यादा समय न जाए, question ज़्यादा है, इस हुझा से, आपको मने बता दिये, कोर्स ले लेना बहुत ज़्यादा महेंगा महेंगा नहीं है, ठीक है, जो लोग अभी तक नहीं लिये, अगर लेना चाहते हो, तो मानला को सिर्फ पास होना है, तो पास तो होई जाओ किसी दरा, स्टेंसर नहीं है, प्रिजिंटेशन को सेव करने के लिए, फाइल टैप की किस कमांड का प अब यह गल्दी है, अब यहां पर देखो भी ना सब कुछ मिलता है आपको, जैसे भी इस देखो भी ना हर तरह की चीज़ी यहां पर मिल जाएगा, आपको शेप देखो, यहां साउंड भी है, शेप भी है, बहुत कुछ आइकन भी है, फ्लोचार्ट भी है, एरो भी है, इसकेल करने के लिए, इसे सेट किया जाता है, तो सिंपल सी बात है, हाइट अबिट्स, अबजिक मतलब वही स्लाइड वाइड का आपको सेट करना है, हाइट अबिट्स सेट करतो, स्लाइड मास्टर का अपलाई करने के लिए साइड बार के किस आइकन का प्रियोग किया ज ayo slide master देखो तीसमें कया लिए ?। मश्चर स्लाइट लिए तो !! वैसे देखा जाया ना tujakma नो नहीं slide master master slide भी गलत नहीं होता लिकिन master slide जैनने के गलत होता है । कि स्लाइट पैन ने में से किस इस रूप में परदरशित होता है? तो slide pane जो होता है वो normal view में ही परदरिश्यत होगा वीक है simple सी बात है वही है बीदिखाई दे रहा है नर्मल यूव है जयए से कोई view बदले आप outline view में यह स state outline view में दिखाई दे रहा है वैसे notes में दिखाई दे रहा है slice sorter view में नहीं दिखाई दे और और Master style मालो नहीं निखा दिया था, तो देखा जा तो आउटलाइन में भी आ रहा है और नोट्स में भी आ रहा है, है ना, क्या लिखा है क्या आउटलाइन, नहीं, तो सिर्फ नॉर्मल ही option में है, बाकि स्लाइट सॉर्टर विव में नहीं आता, स्लाइट स्व में भी नहीं नहीं आता है न, नॉर्मल करते हैं न, बाकि मैंने दिखाई दिया कि उसमें भी होता है, जैसे कि अगर आउटलाइन और नोट्स इन दोनों में भी होता है, चले, कौन सा प्रेजेंटेशन में व्यू नहीं है, अच्छा व्यू कौन सा नहीं है, नॉर्मल व्यू उत्माल ह होता है पेज नोर्स वाला नहीं होता है कि नहीं लाइट सॉटर आउटलाइन सब होता है अब यूडेट डिश्प्लेश द लगूने रूपर के रूप में करता है ओ क्या कहलाता है तो उसको हम अच्छा अभी जीसे ना क्या है ना जैसे अभी आप दोस्तों स्लाइट सौर्टर पर क्लिक कर दोगे चोटा-चोटा दिखाए दे गई है ना यहीं पूछ रहा है तो उसको कहते हैं भाई यह स्लाइट सौर्टर व्यू इंपल साइग्दम है कि आउटलाइन व्यू स्रिफ टेक्ष्ट कभी क्वेंशन नहीं पूछता कि कौन सी व्यू में सिर्फ टेक्ष्ट पदरसीत होता है तो आउटलाइन देखो आउटलाइन जैसे मैं करता हो सेकेट नमबर पर है आउटलाइन देखो देखो सिर्फ टेक्ष दिखाई देरे बागे कुछ नहीं है ना स्लाइड साथ चोटा-चोटा इससे बना देता है इसे दिखाई देता है नौर्मल ही रहता है किसी भी प्रिजेंटेशन को तयार करने के लिए के बाद इसका प्रसुई करण बड़े परदर पर देखना क्या कहलाता है इसको स्लाइड शो कहते हैं दोस्तों सिंपल सी बात है क्या कहते हैं इसको स्लाइड शो कहते हैं स्लाइड शो को वर्तमान स्लाइड से आरम करने के लिए किस बिकल्ब का प्रियोग किया जाता है तो स्टार फरन करन्ट छैड नहीं नहीं यह वार्तमान का मतले जैसे अभीर आप तीसरे nع wounds टीसरे स्लाइड पर यह दूसरे पहला है तो आप मालों तीसरे से ही आप शुरू करना चाहते हैं तो उसको कहते हैं वर्दमान स्लाइट से शुरूआत करना वैसे यहां भी देखो किना स्लाइट शो का एक option होता है इसमें देखो लिखा है start from first slide, start from current slide, दोनों का shortcut की दिया है first slide से करो गता F5, current slides करो गता shift plus F5, आगे देखते हैं एक slide को दूसरी slide में परवर्टित होने पर प्रदरशन के दावरान विवेन इफेक्ट को क्या कहा जाता है इसको कहते है slide transition तो यह क्या है अब detail से सीखना हो तो आपको सीखना पड़ा है थोड़त बता देता हूं slide transition यहीं पर होता है देखो एक सेकंड बार ऐसे कर दोगे डिरुशन दे दिया कि दो सेकंड तक चलेगा तो ऐसे अपने आप वो काम करता रहेगा जैसे अभी स्लाइट सो शुरू कर दूं मैं तब तो करना पड़ेगा फिर यही चीज यहां पर भी आफ्टर वन सेकंड कर दो आप ठीक है और इस पर भी अभी खतम हो गया इस तरह से अपने आप चलने लगता है चलो को आटो मेंट करने के लिए साइडवार में किस आइकन का प्रियोग किया तो अभी जैसे मैंने चला दी देखो चल गया कि नहीं चल गया जब आप बस माउस के लिए हटा के टाइम कर दो बस तो उतने टाइम आपने आप चलता रहेगा टेस्ट की दिशा बदलने के लिए साइडवार किस डेक का प्रियोग किया जाता है अच्छा प्रापर्टी कि को अट परपर्टी तो यह उपरे वाला है प्रापर्टी में बहुत कुछ होता है पता है कि नहीं प्रॉपर्टी में जैसे स्क्रीन बदलना है जो भी करोगे न सब टेक्स्ट पर क्लिक कर देखो टेक्स्ट के लिए आ गया यहां पर सब कुछ यहीं पर होता है मतलब फॉर्मिटिंग का सारा काम प्रॉपर्टी से होता है और टेक्स्ट में बॉलेट अप्लाई करने के लिए प्रॉपर्टी टास्पेंड की किस कमांड का प्रियोग किया जाता है तो वह तो यही होगा जैसे अनौरड लिस्ट मुदला अनौरड लिस्ट है ठीक है स्लाइड में टेक्स्ट पाराग्राफ को एक टैब और खिसकाने के लिए निमने में से किसका प्रियोग करते हैं तो एक टैब और खिसकाने के लिए तो इक टैब और खिसकाने के लिए तो नहीं तो टेक्स्ट पाराग्राफ को एक टैब और खिसकाने के लिए इंक्रीज हेलो, जय, गोलियान, मालू, इसको थोड़ा सा आपको बाए और अचा बाए और खिसकाना आये तो उल्टा बोल दिया मैंने, स्वारी, बाए और खिसकाना आं, दाए और बोलता आगर ना तो आपका अलग, तब आपको इंक्रीज करना, नहीं, डिक्रीस कर देना, ठीक है? सिंपल सी पार देखो जैसे आपने राइटर में इंडेंट पढ़ा है सेम वह से इस में मिफ इंडेंट का का म करऊे नहीं रहे इंडेंट का मतलब होता है किनारों से दूई जैसे वार्मट में चले गए Dutykor में देख लो को दिया जैसे अभी बढ़ाओ देंट को इसको कर मैं बढ़ाऊं कि एक संटीमेटर मानल कुछ कर सिभी देखो यहां चलाया यहां से अभी इसको घटा ओगे फिर से फूरी है घटा दिया मैंने जीरो कर दिया अब देखो किया देखो एक खिसक किधार आगया मतलब घटाना ही है अगर दाएं और करना तो बढ़ाना है कम्प्यूटर में इस्टोर मूवी फाइल को स्लाइड में जोने के लिए किस कमांड का प्रियूप करेंगे तो इंसर्ट आडियो एंड वीडियो देखो इंसर्ट में जाओगे न तो यहां पर मिलेगा यह ऊपर ही मिल गाया ओडियो ए किस कमांड का प्रियूप करेंगे प्रिंट कमांड बहुत सिंपल सा कॉश्चन है और इसका सॉटकट की वही होता जो सम में होता है स्लाइट सो शुरू करने के लिए में से कॉस कुछी, स्लाइट सो शुरू करना है तो F5 दबा देना, कहां से? स्टार्टिंग स्लाइट से, अगर आपको करने स्लाइट से करना है तो shift plus F5 दबा देना, प्रिजन्टेशन को क्लोज करना हो तो Ctrl W कर दो, यहीं सम में होता है, जैसे उसमें बताया था हमें कि Ctrl W सिर्फ एक बिंडो को बंद करता है, यह फोर साइज के पेज पर कितने स्लाइट प्रिंट की जा सकती है तो 9 स्लाइट, कितनी 9 स्लाइट, नोट कर लेना यह भी, लिब्र ऑफिस के किस मेनु में स्लाइट टांजिसन कमांड उपलब्द है, ठ Denn ślाइट में होगा, और गया था हो churches किsectrice, him publish me ृष्लाइट में होगा slack टSabonशन है कि कि नियू स्लाइट में होगा मन यो यह स्लाइट यीज देखा है सब से नीचे है सब्सक्राइब कि वह से गोड़ी नहीं से हो जाता है। है कि समस्कों बोलते हैं साइब बार 1 इंप्रस इन ओर उसी ओल्ड वन स्क्रीण एक ही स्क्रीण पर अगर तो स्लाइट शॉटर अब इस किन पर साथ दिखने लगें से लिए कि अज़िए करने के लिए तो रिहर्स टाइमिंग रिहर्स टाइमिग उसका देखो यहां से भी time set हो सकता है slide transition से अभी जेश्ट माने दिखाया भी था आपो की कितने दो-दो सेटन का करतो plus आप slide show में जब जाओगे तो यहां से rehearse timing भी set कर सकते ठीक है thought cut की for slide show from current slide shift plus f5 जेश्ट माने बताया था भी आप अपनी slide में text clip art और art को hold कैसे कर सकते हैं उसका हो जाएगा आपका placeholder placeholder किसको कहते हैं यह समझे लोगा placeholder कि कहते हैं यह placeholder है आपका जैसमें लिखा जाता नहीं सब placeholder का सबसे अच्छी बात क्या होती पता जैसे भी इसमों इसमें आपको दोस्तों मैं कुप सारा पेश्ट कर दूंगा अभी दिखना ये और चो एका टेक्स्ट छोटा होने लगे देख चोटा हो रहा है न तो ऐसी होता है इसका खास बात कोश्चन भी पूझता है इसका काम क्या होता है टेक्स्ट छोटा होता जाता है उसमें कवर करता जाता है सारा का सारा किसी option उपलब्द होती है यह भी slide menu में होगी है इंद में दो बात होती इस इसमें दिखो slide menu में master कि तो होता ही है देखो यह master elements master object, Master background, new master, chain slide master इसमें तो होता ही होता है plus इसमें भी तो होता है व्यूमें भी होता है देखो ये master slide, master notes है न master handout दोनों होता है लेकिन यहाँ पे जब view का option ना मिले तो क्या करोगे आप तो आप slide मेनू पे कर के आगे बढ़ जाओगे समय कि नहीं बाद, तोनों बात समझ रखना विव में भी देखा आपने प्लाइड में भी है है साउंड फाइल जो इंप्रेस में जोडते हैं उसको कहते हैं वैब फाइल बहुत इंप्रेट नोड कलें न कई बार कोईशन पूछा जा चुका है मैक्समम जो में इंप्रेस अभी मने बताये दिया 3000% मिनिममम कितना होता है भाइया मिनिममम होता है 5% यू केन क्रिट अन्यू प्रेजेंटेशन बाई यूजिंग आल फॉलोइंग एक्सेट नया प्रेजेंटेशन आप बना सकते हो किसको छोड़के क्लिक ओन न्यू आइकन यह भी हो सकता है तो आप सिर्फ किससे नहीं बना सकते इसे तो ओपन किया जाता है कोई चीज इंप्रेस में नई किर दिए स्लाइड और फीर कंट्रॉल एम अभी मनें बतावी दिया पावर पॉयंट में में मेनू के अंतनर स्लाइडर कमांड पाया जाता है किस मेन्यू के अंदर पाये अधीए तो ऐसे कि सम पाया पूइड पूछे या फिर ये पूछे इंप्रस जम्प टू लास्ट इडिटेड श्लाइड तो इसको कहते हैं Alt Shift F5 यहां पर दिखाए देखें एडिट में होता है यह कहां पाया जाता है लाश्ट एडिटेड़ जुम्प करने के लिए यह पाया जाता है यह देखो जुम्प टू लाश्ट एडियर्ट्ट इडिटेड़ सलाईड अगर आकरी में जाना है आपको तो फिरहला आकरी में पहले में चलेगे ना तब आप slide में जाके जब इस पर क्लिक कर तो लांच एडिक्टर slide पर कहता है तो यह है आपको shortcut की पता होना चाहिए Alt Shift F5 यही तो था देखनू फिर से तो Alt Shift F5 ठीक है आगे बड़ो relying के लिए …alfort test area चुरू होता तो बॉलेटं से शुरू होता है कैसे से कैसे ना आपने हो हुए लोग तैल स्लायड हैं पहले होता है यह संवर स्लायड कैसे नहीं क्र거ier क्या है यह है यह blank slide देखो लिखा है यह title slide यह title content slide यह title and to content है title only आब बहुत सारा ऐसी बना होता यहाँ आप कि चलो आगे बढ़ते हैं है कि इंपरेस्वियू जो केवल text प्रसिर करता है क्या करोगा ओटलाइन दोगे कोई दिक्कत कोई दिक्कत थी सिंपल बोलोगे सर अभी आपने बताया था नियूंतम जूंग कितना हो सकता है भाई 5% सिंपल एक्डम क्वेश्चन है तोड कटकी का प्रयोगा प्रजिंटेशन में स्लाइट पर जाने के लिए तो कंट्रोल होम दबा देना जैसे सम्में होता तो भी पहलेव चला गिए दोनों काम करता है एक्चुल में सिर्फ होम दबा जबाऊतों यह आप पहले चले जायोगे और आखरीम दाना थेंड एंड और कंट्रॉल एंड है इंप्रेस में टेंपलेट को ओपन करने के लिए आ डेको टेंपलेट को ऊपन करना हो सम में वही है मकली स्लाइट पर जाना तो पेज़ दाउन पिछली स्लाइट बर TO पेज़ बना जा न आ मैं लेता हूं मियंद्य कि यह जाना अगी कि फ्रिंट करने है तो कंट्रोल पी तम सब आपकी तरह इसमें भी वही होता है, कोई वह नहीं कि अलग होता है, निमलिकित में से आप एक लिवर आफिस इंप्रेस में एक से अधिक स्लाइड का चैन करने की अनुमती देते हैं, तो कंट्रोल दबा दो, फिर प्रतेक साइड पर क्लिक करो, जैसे आपको मालो, कंट्रोल म ने दबा दिया, देखो तीनों सेलेक्ट हो गया, तो यह आईडिया अच्छी है आपके लिए, वैसे शिप्ट दबा के भी हो सकता है, लेकिन कंट्रोल आप करना उत्तर, क्योंकि कंट्रोल बेच्ट है, लिवर आफिस में प्रेजेंटरेशन बनाने के लिए निमलिक से किस स्लाइड शो स्टार्ट करते हैं, इसको बंद करना है तो इससी दबा दो, यही है खेल, इसका खेल, तुन वैसे कौन सा लिबर आप सिंपल की बिशेस्ता नहीं है, देखो इसकी बिशेस्ता क्या नहीं यह पता है, यह इस बीकर नोटों को प्रिंट करना या फिर एक लेजर प्रोईंटर इसमें नहीं जोड़ा जाता है कि इस्टायड को प्रभावी बनाने के लिए किस कमांड का उपियोग कि Otherwise है जैता है , तो सबसे अच्छा होता है कि ट्रांजिशन लगा दो समझें कि ट्रांजिशन क्या करता है ट्रांजिशन दोस्तों जैसे ये वाला इनिमेशन ये है ट्रांजिशन बने बताया ट्रांजिशन क्या क्या कर सकता है इसमें ट्रांजिशन लगा हुआ है ट्रांजिशन लगने का प्रूफ क्या है वोन लगा हुआ इसको मतलब यह होता है तो जैसे इसको चेंज कर गए इस तरह से बन जाएगी इसको प्रभावी बन जाएगा ट्रांजिशन लग जाएगा तो एग प्रस्तुती में इनमेशन योजिनाओं को लागू किया जा सकता है आल स्लाइड में टरेंट स्लाइड में सम में कर सकते हैं तब तो डी नमबर उत्तर हो जाएगा आल आफ ऑफसंस इम्परस्स लाइड को दूर से नियंति किया जा सकता है तो ब्लूटूथ की हेल्प से कर सकते हुआ रिमोटेडली है ना दिको वाई-फाइ से भी होता है का ओफसं तो मिलता है तो आप ब्लूटूथ ही करना इम्परस्स खोलने पर इस स्क्रीन किस तरह दिखाए लेंड़ इसकेप दिखाए देता है मैंने आपको बताया ना इसमें लेंड़ इसकेप क्यों होता क्योंकि इसकी चौड़ाई ज्यादा उचाही कम होती है जबकि र कि स्लाइड के लिए स्वरूप फॉर्मैटंग और लेटा करता है आंतार पर कहा जाता है दफ प्रजिंट्रेशन डिजाइन डेट रेगुवरेट लेयावूट फॉरो कि इसलाइड कॉमल कॉल्ट Sanders boatsgen लेट काहते है मातलब एक तरहता होता है पहले ही न वो एक लियाउट रहता है चलो स्लाइड शो के दरण आप मेनू शॉट कट को कैसे शो कर सकते हैं तो राइट क्लिक कर दो पस अपकाम हो जाएगी इंपरस प्रोग्राम प्रते एक स्लाइड के लिए नोट्स बनाता है जो केवल दिखाई देता है देको नोट्स जो होता है सिर्फ यूजर ही देख सकता है आप करना है दा यूजर ठीक है विच वन शुड यूज तो सी ओल स्लाइड लिब्र ऑफ इंपर एक साथ अगर आपको देखना है तो अच्छा इक वली देखना है तो आपको यह करना है उत्तर लिब्र ऑफ इस इंपर डिजाइन टेंप्ले इसकी हेल्प से ठीक है एक प्रिजनेशन टूलवार प्रजनेशन कर देखो पूलवार पिसी का भी हो यह यहां पर देखो ए टूलवार है इसका थरा नीचे है बस इतना ही है देखो यह यह टूलवार सारा तो बाकि सम्मेथ टूल बार वीव में ही पाया जाए आपने देखा था निम निकित में से कौन सी बिशेष्टा लिव्विर ऑफिस इंपरेट की नहीं है यही तो भी आया था यार फिर से आगे है कि यह दो दो बारा कोई बात नहीं उत्तर वही होगा लेजर पॉइंटर के स स्लाइड संक्रमण को जोड़ना यह नहीं होता है पूरा कौन से बिशेष्टा नहीं है ना यह पूछ रहा है तो तरह हो जाएगा यार दो आगया नहीं दिया कोई बात नहीं स्लाइड में टेक्श्ट बॉक्स बनाने का सही प्रारूप क्या है तो सिंपल सा है दोस्तों इ आ कि श्रवास क्या होता जैसे यह वह तरह टेक्स्ट बॉक्स हम लेगा भी ढोट तो इसका शॉट कट्की भी होता है ता जैसे आ बहुत को बनाना आ आपको पना एक से बना लो कुछ लिखना हो लिख दू आपर है कि नहीं यह टेक्स्ट पॉक्स आप इसको मैं हटा दूँ हट जाएक आटोमेटिक चलो अब दूसरा देखते हैं इंसेट में जाओ टेक्स्ट बॉक्स में चले जाना ठीक है इसका शॉटकट की क्या होता है एफ टू क्या होता है नोट करो फटाक से एफ टू बहुत इंपोर्टेंट है दे कोई इसलिए मैं याद दिला दे रहा हूं आपको जो मैं कोश्टन मतलब इसमें नहीं होगा तो आपको याद दिला दूँगा फॉलोविंग कनाड भी यूजट और फील इफेक्ट आफ स्लाइड वेग्ग्राउंड तो कर सकते आप टेक्श्चर भी ग्रेडियंट भी फिक्चर क बढ़ा कर देता हूं एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नौब दस ठीक है है हूँ के यू क्रियेट यूनिफॉर्म अपीरेंस भाई आडिंग बैग्ग्राउंड इमेज टू आउल स्लाइड वे लो वही आ गया जो पने बताया था आपको यह तो प्लाइड मास्टर क हम कर सकते हैं वैसे तो यह उत्तर कर दो व्यू स्लाइड मास्टर सब कर सकते हैं अभी दिखाया था नहीं आपको तो इम्प्रस में अच्छा पावर पॉइंट में अगर जाओगे न तो पावर पॉइंट में एक और मिलता है यह नीचे वाला फॉर्मेट में बैग्ग्राउंड में अप्लाई ओल में इसमें तो फॉर्मेट में होता नहीं बैग्ग्राउंड देखू तो नहीं है फॉर्मेट में कोई तो आप फटाफट बताओगे नहीं सब तो इम्प्रिस में दिखता हम जों दिखो हाँ ऐसे कोश्चन में लोग कंफ्यूज हो जाते हैं क्यों कि कहते हैं सर पांच जार होता इसमें तो 500 लिखा तो मैं हो समझ में नहीं पाया कुछ भाई तो 500 कर दो ना जब पांच जार नही यह करना ऊतर थी क्लिक करके सभी स्लाइड पर ले जाने जाने क्या कहते हैं तो इसको चेहिए ड्रेग इंग जैसे इसको मैं ले पनकावार ऑनद ड्रेगग कर रहा था मैं क्या कहते हैं इसको dragging slide sorter view का उपियो किस लिए किया जाता है तो सभी slide को एक साथ देखने के लिए बिल्कुल सही बात है तो manage all slide मालो ठीक है organize all slide तो आप कर देना all e कर देना क्योंकि अभी slide sorter view में आभी देखा आपने मैंने किया था न एक साथ हो गया तो एक साथ हो गया इसमें manage भी कर सकते हो आप जैसे कुछ करना हो इसमें न तो इससे duplicate यह वह hide करना हो नेम करना हो layout बदलना हो navigator mode यह सब चीजें कर सकते हो आप इसमें इसलिए सब हो जाएगो नॉर्मल कर दिया मैंने कि अब बना कर कहां share कर सकते हो यूटूब पर कर सकते हो बिल्कुल web page पर slide share सब पर कर सकते हो वैसे especially जो होता question आते हैं तो आपको PDF में मिल जाएगा PDF उन्हीं को मिलेगा जो course लिए है ठीक है चलो निम लिखित में से कौन सा flight design का हिस्सा नहीं है तो design template यह तो हो सकता है color scheme यह भी हो जाएगा animation scheme तो महलों बहुत popular slide layout कर देते हैं यह सब तो होता है यह ना slide layout आपका उत्तर हो जाएगा part of slide design के उन्हीं सा नहीं अलग होता है आप सभी slide में background image को जोड कर यार यह question दो बार दो बार आ जा रहा है स्वारी दोस्तों ठीक है इसका हो जाएगा slide master ही हो जाएग उत्तर ठीक है कोई बात नहीं एक slide के दौरान एक के बाद एक hyperlink का chain कैसे करें tab इसका मतलब क्या हुआ जैसे क्या होता है ना कि tab आप प्रेस करोगे ना तो अपने आप चैन होता जाएगा चेंज होता जाएगा जब आप slide show के दवरान पूछ रहा हो तो tab ही होता है याद रखना आप जिसका उप्योग slide की duplicate copy बनानी के लिए किया जाता है तो control D कि इसमें इसमें इतन होता नहीं है अभी ढूणों को नहीं मिलेगा अभी देखो duplicate slide तो दिया है यहाँ पर option में यह लेकिन shortcut की नहीं लिखा है new slide के लिखा है control M तो यह होता है power point में actual में तो इसलिए आपको यहाँ पर यह तो दिया नहीं है कि कौन से में इसको आप control D कर देना जब हम presentation में किसी slide को hide कर देते हैं तो आप presentation में नहीं दिखती लेकिन file में रहती है विलकुल true है यह जैसे उसमें यह था आप कहल के में वैसी यह होता है इंपर आफिस में प्रतेक स्लाइट के शुरुआत को master slide कहते है तो false हो जाएगी टाइटल स्लाइट कहते है याद रखना ठीक है इंपरस में slide pane को हटाया जा सकता है तो बिलकुल अभी मैंने हटा के दिखाया भी था आप तो view में होता है आप view से आप हटा सकते है अप यहां से यह जो हटा तो यह भी हट जाएगा जैसे इसको फिर view में जाकर ला सकती इसको इसको समझने की जरूरत है अब इसमें जाओगे देखो कि प्रिंट प्रिव्यू का शॉट कट की तो दिखाई नहीं दे रहा है यह देखो कि में है था कुछ नहीं हदी है ना क्या करोगे वाकी उसमें देखोगे जैसे कयल कमिद देखोगे तो ilaurus को होता है तो ऊ क्या करोग को दीखो एक पात बता दूं आपको जो ctrl F2 होता है ना मतलब Microsoft Microsoft में भी तो प्रेजंटेशन होता है देखो प्रिकट में इसली मने डाल दिया है आप कंफ्यूज मत होना Microsoft का यह होता है एमेस आफिस में ठीक है निवन में से कौन सी आपकी लिवर्गर आफिस इंपर्स की प्रिंटेड कॉपी प्रदान करता है तो कहते है ओर्डियन्स एंड आउट ठीक है फिल्टर के अवल मेमेल माब यह तो यार कहल का कोईशन आ गया कोई बात नहीं प्रू हो गए फिल्टर क्या करता है जो बेमेल हो मतलब मिसमैच हो ट्रैटेरिया से उसको खटा देता है जो हम चाहते है वही दिखाई देता है निवकित में स स्लाइड डिजाइन का हिस्सा नहीं है तो स्लाइड ले आउट तुम अने पहले ही बताया था यार बार-बार रिपीट कोश्चन कुछ हो गये दो-तीन कोश्चन हो गये ना कोई बात नहीं तौरी यार तब भी मैंने काफी कोश्चन पढ़ाया आपको अगर सो पूरा नही होगा तो अब भी तो हो गया साओ के करीब दो तीन कोश्चन दुबारा आ गया कोई बात नहीं लागू स्लाइट संक्रमण को हटाने के लिए हम उपयोग करते हैं मैं इन चीज़ कल से ही मैं लगा हूं कोश्चन सेट करने में इतना सारा कोश्चन सेट करते करते ना फुरासा इसन हो जाता है धूरूँगा फिर से सीसकी करेंगा पीडियफ में पीडियफ है यह और कॉश्चन मिलेंगे अच्छ जो लेना चाहूंगी रिमूब करना तो नौन anything कर देना ठीक । नौन टॉनवूब हो जाएगा अर्कसा करने के लिए कि से बिकलफ का पुरियोग माउस को चार और भूमाते हैं तो कहते हैं ड्रेगिंग, यह भी आगया दुबारा लगता है, जिस स्लाइड का उपयोग किया आता है, वहाँ किसी बिश्य का परिचे देती है और प्रस्तुति के स्वर सेट करती है, उसको कहते हैं, टाइटल स्लाइड ही उसको कहा जाता है, पहले स्लाइड उसको परिचे देती हैं, प्रिंटर डायलोग बॉक्स में निमनि में से कौन सा विकलप आप प्रजेंटेशन में स्लाइड 5 और 12 का चैन करना चाहते हैं, तो कैसे, क्या बादा, which of the following option is printed डायलोग वार, would you like to select on slide 5 and 12 in the presentation, देख लेता हूँ, जैसे मैं गया print में, print डायलोग, अच्छा, तो देखो, all slide करोगे, तो सब हो जाएगा, तो स्लाइट करोगे, तो यहाँ पर आप select कर सकते हो, कौन कौन सा चाहते हो, तो इसमें क्या उटतर करना आपको slide, क्या करना है slides, समझगे बात की नहीं, नहीं समझे, देखो यहाँ पर, all slides पर करोगे, तो सब हो जाएगा, सिर्फ slides करोगे, कर सकते हो, अपने हिसाब से कुछ भी है की नहीं, यहाँ पर, निम्ण में से कौन सा टूल आपको standard placeholder का OPO किये बिना, slide में test जोडनी की अनुमती देता है, तो उसको कहते हैं, text box tool, जो से अभी just पहले, कुछ देर पहले मैंने add किया था, तो दोस्तों, सब question complete हो गया है, और यह आपका class भी complete हो चुका है, तो बस दोस्तों, इस class में इतना ही, like दबाग करना सब लो, share भी दबाग कर देना, ठीक है, और subscribe भी कर लेना channel को, अगर आप अभी तक subscribe नहीं किये, तो घंटी भी देवा देना, ताकि आपको notification भी मिलता र कोई सवाल हो आपके मन में, तो comment में आप उसको भी पूच सकते हो, मिलेंगे फिर next class में, तब तक के लिए, जै हिंद, जै भारत